सुबह की पहली किरण में पति के चेहरे पर नजर पड़ते ही अचला का हृदय हाहाकार करके रो उठा। किसी भी तरह से वह अपने आंसू न रोक सकी। क्या हो गया? धूल बालू राख से बालक रूखे सूखे चेहरे को झुलसाकर आग की लपटों ने उसके पति को एक ही रात में बूढ़ा बना दिया था। चारों तरफ घूम फिर कर बस्ती के लोग शोर कर रहे थे। कांसे पीतल के बर्तन बासन तो सब गए, वह तो दिखाई ही दे रहा था। खैर बर्तन जाएं, मगर शाल दुशाले गहने ही एक बक्से में कितने बचे रहे होंगे, इसी पर खासी चर्चा चल रही थी। थोड़ी ही दूर पर बुझते हुए अग्निस्तूप की तरफ सूनी निगाहों से देखता हुआ महिम चुप खड़ा था। सुन वह सब कुछ रहा था, पर लोगों का कौतूहल मिटाने जैसी अवस्था उसके मन की ना थी। उस टोले के भीखू बनर्जी जाने माने आदमी गठिया की तकलीफ के कारण अब तक पहुंच नहीं पाए थे। अब लाठी के सहारे लोगों के साथ उन्हें आते देखकर महिम उनकी ओर बढ़ा। बनर्जी बाबू तरह तरह से विलाप करके बोले, महिम तुम्हारे पिता को गुजरे काफ़ी दिन हो गए, मगर हम दोनों भिन्न नहीं हैं, बिल्कुल हरिहर आत्मा थे। महिम गर्दन हिलाकर उत्सुक आंखों से ताकता रहा। पास ही के घेरे की आड़ में सामान के पास अचला बैठी थी। वह उद्ग्रीव हो उठी। इतनी ही भूमिका के बाद बनर्जी बाबू कहने लगे, ब्रह्मा का क्रोध तो कुछ यूं ही नहीं होता बेटे, हम लोगों से पूछा तक नहीं। एक इतने बड़े ब्राह्मण के लड़के होकर क्या कुकर्म कर बैठे। महिम समझ नहीं सका। उसकी बात की विस्तार से व्याख्या करने के लिए अपने अनुचरों की ओर ताककर वे कहने लगे, हम सभी यही कहा करते थे कि कुछ ना कुछ होगा ही, भला और किसी पर ब्रह्मा का क्रोध क्यों नहीं उमड़ा। बेटे ब्राह्म जो है ईसाई भी वही हैं। साहब को कहते हैं ईसाई और बंगाली हो तो ब्राह्म। यह हमसे जिन्हें शास्त्र का ज्ञान है नहीं छिप सकता भाई। जो वहाँ मौजूद थे सबने हामी भरी। उत्साहित होकर वे बोल उठे, करने को जो चाहे करो बेटा, पहले इसका प्रायश्चित करके और उसे त्याग कर। महिम ने हाथ उठाकर कहा, रुकिए, आप लोगों का मैं अनादर नहीं करना चाहता, मगर ऐसी बात ना कहिए जो नहीं है। उसे जबान पर ना लाए। मैं जिन्हें ले आया हूँ उनके पुण्य से घर रहे तो ठीक, नहीं तो बार बार जल जाए, मुझे कबूल है। वह कहकर दूसरी तरफ चला गया। बनर्जी बाबू जमात के साथ कुछ देर मुंह बाए खड़े रहे, फिर लाठी ठकठकाते हुए घर लौट गए। मनी मन जो कहते गए उसे जबान पर ना लाना ही बेहतर है। अचला ने सब सुना। उसकी आंखों से आंसू की बड़ी बड़ी बूंदें टपकने लगी। जोधू ने आकर कहा, माँ जी बाबूजी ने कहा है आपसे पूछकर मैं पालकी कहार बुला दूं? आंचल से आंखें पोंछकर अचला ने कहा, बाबू को एक बार बुलाओ तो जोधू, और पालकी रहने दो अभी। महिम ने नज़दीक आकर खड़े होते ही उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसके ने झुककर अचानक उसके पैरों की धूल लेते ही महिम चकित और व्यग्र हो पड़ा। शायद वह पति के हाथ पकड़कर पास बैठाती, संभवतः और कोई बचपना कर बैठती, क्या करती है उसका अंतर्यामी ही जाने, लेकिन सवेरा हो चुका था। चारों तरफ उत्सुक लोग थे। अचला ने अपने को संयत करके कहा, पालकी किस लिए?
महिम, नौ बजे गाड़ी पकड़नी है ना, सो सब तरह से अच्छा रहेगा। एक बजे तक घर पहुंचकर ना खा सकोगी, रात को भी तुमने कुछ नहीं खाया। और तुम? मैं? महिम ने जरा सोचकर कहा, मेरा भी कोई ना कोई उपाय हो ही जाएगा, तो फिर मेरा भी वही होगा, मैं नहीं जाऊंगी। और कौन सा उपाय होगा कहो तो? अचला इस बात का जवाब ना दे सकी। एक बार तो उसके मुंह पर आया, जंगल में पेड़ तले, मगर वास्तव में तो संभव नहीं। और बस्ती में किसी के यहाँ घंटे भर के लिए भी पनाह लेना कितना अपमानजनक है, उसका आभास तो अभी अभी अच्छी तरह से पा ही चुकी है। मृणाल की बात याद नहीं आई, सो नहीं बार बार याद आई, पर शर्म से वह बोल नहीं सकी। कुछ देर चुप रहकर बोली, तुम भी मेरे साथ चलो। मैं साथ चलूं? लाभ? महिम ने आश्चर्य से कहा। अचला, लाभ हानि देखना अब मेरे जिम्मे रहा। तुम्हारे हित हितु यहाँ ज़्यादा नहीं है, मैं खूब देख चुकी हूँ। फिर तुम्हारी सूरत रात भर में ही कैसी हो गई है, इसे तुम नहीं देख पा रहे, मैं देख रही हूँ। मेरा गला भी काट डालो, फिर भी तुम्हें यहाँ अकेला छोड़कर मैं नहीं जाऊंगी। महिम के मन में उथल पुथल होने लगी, लेकिन वह स्थिर ही रहा। अचला बोली, तुम इतना क्यों सोच रहे हो महिम? मेरे गहने हैं, इनमें से इनसे पश्चिम में जहाँ भी हो कोई छोटा सा मकान खरीद हम मज़े से रह सकेंगे। जहाँ भी रहेंगे तुम मुझे भूखी न रखोगे, यह कोशिश तुम्हें करनी ही होगी। और कह तो रही हूँ कि तुम्हारी जिम्मेदारी अब मुझ पर रही। जदू ने आकर पूछा, पालकी ले आऊँ माँ जी? जवाब के लिए अचला उत्सुक हो पति की ओर देखने लगी। महिम ने जवाब दिया, जदू को पालकी लाने का हुक्म दिया और स्त्री से कहा, मगर मैं तो अभी जा नहीं सकता। सुनकर अनिर्वचनीय शांति और तृप्ति से अचला का हृदय भर गया। मन के आवेग को दबाकर उसने कहा, मानती हूँ तुरंत चल सकना तुम्हारा नहीं हो सकता, मगर यह कहो कि शाम की गाड़ी से जरूर आओगे, नहीं तो मैं भोजन लिए बैठी रहूंगी। और मगर उसका मंतव्य महिम के निश्वास में मानो डूब गया। वह उदास होकर बोली, शाम को नहीं जा सकोगे तो फिर अंधेरी रात में किसके यहाँ? पर कहते कहते वह रुक गई। जिसके यहाँ पति के रात बिताने की संभावना थी, उसकी याद आते ही उसका चेहरा फीका हो गया। और महिम महिम ने शायद उसके मन की बात नहीं समझी। पूछा, कलकत्ते में मुझे कहाँ जाने को कहती हो? अचला ने तुरंत जवाब दिया, क्यों पिताजी के यहाँ? महिम ने सिर हिलाकर कहा, नहीं। नहीं क्यों? वह भी क्या तुम्हारा अपना घर नहीं है? नहीं। महिम ने वैसे ही सिर हिला दिया। अचला ने कहा, ना हो तो वहाँ दो दिन रहकर हम पश्चिम चले जाएंगे। नहीं। अचला जानती थी उसे डिगाना मुमकिन नहीं। कुछ सोचकर बोली, तो चलो यहीं से हम पश्चिम के किसी शहर को चलें, मैं खूब जानती हूँ, मैं साथ दूंगी तो हमें कहीं तकलीफ ना होगी, लेकिन गहने तो बेचने पड़ेंगे। यह काम कलकत्ते के सिवा कैसे होगा? महिम दूसरी ओर देखता हुआ चुप ही रहा। अचला ने व्यग्र होकर पूछा, पश्चिम में तो बड़े शहर हैं, वहाँ भी तो बेचा जा सकता है। मेरे बक्से में लगभग दो सौ रुपये हैं, उससे जाना तो हो ही जाएगा। चुप हो, जल्दी बोलो ना। महिम स्त्री की नज़र की ओर ना देख सका, मगर जवाब दिया, तुम्हारे जेवर मैं नहीं ले सकूंगा अचला।
कोई भारी धक्का खाकर अचला जैसे पीछे हट गई। नहीं ले सकोगे? क्यों? महिम ने उसका कुछ जवाब ना दिया। कुछ देर तक दोनों निस्तब्ध ही रहे। अचानक अचला के ने प्रश्नों की झड़ी लगा दी। संसार में पति क्या अकेले तुम एक ही हो? आड़े वक्त में आखिर वे कैसे लेते हैं? स्त्री का गहना रहता किस लिए है? इतने कष्ट से आखिर तुम इन्हें बचाने ही क्यों गए? यह कहकर टीन के छोटे से बक्से को हाथ से ठेल कर कहा, मुसीबत की घड़ी में ये अगर काम ही ना आए तो यह बोझा ढोते फिरने से लाभ? आग तो अभी भी जल ही रही है, उसी में डालकर निश्चिंत होकर चली जाती हूँ, फिर तुम्हारे जो जी में आए वही करना। और उसने आंचल से आंखें दबा ली। दो एक मिनट चुप रहकर महिम ने धीरे धीरे कहा, मैंने यह सब सोचकर देखा अचला, मगर तुम्हें तो मालूम है कोई काम झोंक में नहीं करता। अगर कोई करे तो वह यह करना भी नहीं चाहता। तुम जो चाहे देना चाह रही हो उसे अपना समझकर मैं ले सकता हूँ, पर आज मेरे सुख की सीमा नहीं रहती, लेकिन किसी भी प्रकार से ले नहीं सकता। मेरी तकलीफ देखकर और भी बहुत लोगों ने बहुत कुछ देना चाहा था, लेकिन वह जैसी दया थी यह भी वैसी ही दया है। लेकिन इससे ना तुम लोगों का और ना अपना किसी का भला ना होगा, ऐसा ही मेरा विश्वास है। अचला और ना सह सकी। रोना भूलकर शायद प्रतिवाद करने के लिए ही दोनों जलती आंखें ऊपर उठाकर स्वामी की नज़र का अनुसरण करते ही देखा। थोड़ी दूर पर उन लोगों का जो पोखरा है उसी के घाट के पास वेदी बंधे नीम गाछ के नीचे हाथ पर सिर टिकाए सुरेश पड़ा पड़ा आसमान की ओर ताक रहा है। अचला के मुंह की बात मुंह में रह गई और उसका उठा हुआ सिर आप ही आप झुक गया। लेकिन महिम कुछ अन्य मनसक सा अपने आप ही कहने लगा, यह नहीं कि मुझे कभी चैन नहीं मिलेगा, बल्कि बार बार तुम्हें वंचित करूंगा। हमें यही संबंध कभी नहीं हुआ। थोड़ी देर रुककर बोला, अचला, अपने को उजाड़ कर दान करने का दुख बहुत बड़ा है। सनक में कभी पल भर में वह किया तो जा सकता है, पर उसका नतीजा भोगना पड़ता है जिंदगी भर। मैं जानता हूँ एक भूल के चलते तुम लोगों के अफसोस का ठिकाना नहीं। एक भूल और हो जाए ना तो कभी तुम खुद को माफ़ कर सकोगी ना मुझको। इस नुकसान को सहने का तुम्हारे पास कोई संबल नहीं। इस बात का पता मुझको आज चाहे ना चले, कुछ दिन बाद चलेगा, इसलिए मैं तुमसे कुछ नहीं ले सकता। ये बातें अचला के कलेजे में छुपी चुभी थी। पति की नज़रों में वह कितनी पराई है, इस बात का अनुभव उसने आज जितना किया उतना कभी नहीं। साथ ही साथ मृणाल की याद आते ही वह गुस्से से भर उठी। वह भी सख्त होकर बोल उठी, इतनी देर से तुम मुझे जो समझा रहे हो वह मैंने समझा। शायद तुम्हारा कहना सही है, या तुम्हारा मुंह देखकर दयावश मैंने अपना सर्वस्व देना चाहा था। शायद दो दिन के बाद वास्तव में ही मुझे इसके लिए पछताना पड़ता, सब सही है, लेकिन देखो दूसरों के मन की भावना को समझ लेने की जितनी भी शक्ति तुम्हें हो, लेकिन तुम्हें समझा देने वाली बात भी है। स्त्री की चीज़ों को ज़बरदस्ती लेने की बात तो जाने दो, हाथ फैलाकर ही लेने का तुम्हें कौन सा सहारा है? तुमसे अब तर्क नहीं करूँगी। आज से मेरी यही सांत्वना रही कि इतनी सी विवेक बुद्धि तुम में है, लेकिन मैं जहाँ कहीं भी रहूँ कभी न कभी सारा कुछ तुम्हें समझना ही पड़ेगा। और हथेलियों से मुंह छिपाकर उसने अपनी रुलाई रोकी।
नौ बजे की गाड़ी से सुरेश घर लौट रहा था। रात के अग्निकांड ने उसे कैसा तो कर दिया। उसे मानो किसी से बात करने की शक्ति ही ना थी। गाड़ी में आने के कुछ देर थी, महिम को स्टेशन के एक किनारे पर ले जाकर सुरेश ने कहा, महिम, इस अग्निकांड के लिए तुम्हें मुझ पर संदेह ही तो नहीं? उसके दोनों हाथों को कसकर दबाकर महिम ने कहा, छी। सुरेश की आंखें डबडबाई, रूधे स्वर में बोला, कल कल से इसलिए मुझे चैन नहीं महिम। महिम ने चुपचाप उसके हाथ को सिर्फ दबा दिया। उसके बाद बोला, एक सच्चा गुनाह बहुतेरे झूठे गुनाहों को ढो लाता है सुरेश, लेकिन बेहद दुख पाकर तुम और चाहे जो करो, जिसे क्राइम कहते हैं, वह नहीं कर सकते, और ऐसा विश्वास आज भी है। जरा रुक कर बोला, तुम भगवान को नहीं मानते सुरेश, लेकिन जो मानते हैं वे सदा यही प्रार्थना करते कि भगवान जिनमें हैं उनके इस विश्वास को न तोड़ दे। गाड़ी आ गई। औरतों के डिब्बे में अचला और उसकी नौकरानी को चढ़ाकर सुरेश के पास आते उसने खिड़की से हाथ निकालकर महिम का हाथ पकड़कर पकड़कर कहा, तुमने मेरी कल की क्षतिपूर्ति करने की प्रार्थना ना मानी, पर ईश्वर तुम्हारी प्रार्थना को मंजूर करे भाई, मुझको वे छोटा ना करे। कहकर उसने मुंह फेर लिया। उधर खिड़की पर मुंह रखकर अचला अब तक जदू से चुप चुप ना जाने क्या कह रही थी। महिम के करीब आते ही उसने पूछा, मृणाल दीदी के पति क्या आज गुजर गए? महिम ने सिर हिलाकर कहा, हाँ सुना है, थोड़ी देर पहले चल बसे। अचला, दस बारह दिन से निमोनिया के शिकार थे, मुझे यह बताना उचित नहीं समझा। महिम ने इसका जवाब देना चाहा, पर कैसे करम बिठाकर कहे, यही सोचते सोचते सीटी बजा सीटी बजाकर गाड़ी खुल गई। केदार बाबू की सेहत अभी पहले जैसी नहीं हो पाई थी। खा पीकर बरामदे में एक आराम कुर्सी पर पड़े पड़े अखबार पढ़ते हुए शायद आंख लग गई थी। दरवाजे पर खटका और गाड़ी की रूखी आवाज़ से उन्होंने आंख खोलकर देखा, सुरेश और उसके साथ ही साथ उसकी बेटी और दाई गाड़ी से उतरे। नींद उनकी काफुर हो गई। जाने कैसी एक शंका से उन्होंने जोर से कहा, अचला तुम यहाँ? और तुम कहाँ से सुरेश? मामला क्या है, समझ नहीं पा रहा हूँ। अचला ने आकर पिता के चरणों की धूल ली। सुरेश ने नमस्ते करके कहा, महिम का तार नहीं मिला? कहा नहीं तो। एक कुर्सी खींचकर बैठते हुए सुरेश बोला, तब तो तार लगाना भूल गया या अभी पहुंचा ही नहीं। अरे भाड़ में जाए तार, माजरा क्या है बताओ ना। तुम कहाँ से आए? सुरेश, कल रात महिम का घर जल गया। घर जल गया? सर्वनाश, कहते क्या हो घर जल गया? कैसे जला? महिम कहाँ है? तुम्हें ये कहाँ मिली? एक सांस में इतने सवाल पूछकर केदार बाबू धप से अपनी आराम कुर्सी पर बैठ गए। सुरेश, मैं इन्हें वहीं से लेकर आ रहा हूँ, मैं तो वहीं था ना। तुम वहाँ थे? तुम कब गए? मुझे तो मालूम ही नहीं। सुरेश, महिम तो आ नहीं सकता ना इसलिए। इनका उनका गंभीर मुखड़ा स्याह पड़ गया। सिर हिलाकर बोले, नहीं नहीं, यह सब अच्छी बात नहीं, बुरी बात है, घोर अन्याय है। मैं हरगिज कहते कहते नजर उठाकर उन्होंने बेटी की ओर देखा। अचला अब तक एक कुर्सी का हाथ थामे खड़ी थी। पिता का यह संदेह उसके हृदय में गड़ा। उसके यूं अचानक आ जाने के हेतु वे जरा भी यकीन नहीं कर सके। यह साफ समझकर लज्जा और घृणा से उसके चेहरे पर लहू का चिन्ह तक ना रहा।
केदार बाबू से यहाँ भूल हो गई। बेटी की सूरत से उनका संदेह और मजबूत हो गया। आराम कुर्सी पर लेटकर अखबार को चेहरे पर रखते हुए एक निश्वास छोड़ बोल उठे, तुम लोग जो ठीक समझो करो, मैं मैं कल ही घर छोड़कर और कहीं चला जाऊंगा। सुरेश ने अचरज भरी नाराजगी से कहा, आप यह सब क्या कह रहे हैं केदार बाबू? आप घर छोड़कर ही क्यों जाएंगे और हुआ ही क्या है? कहकर वह कभी अचला और कभी अपने उसके पिता की ओर ताकने लगा, लेकिन उसे किसी का मुंह दिखाई नहीं पड़ा। केदार बाबू का कोई जवाब ना पाकर सुरेश उठ खड़ा हुआ, बोला, खैर, महिम ने जो मुझे भार सौंपा सौंपा था हो गया। अब आप लोग जो अच्छा समझे करें। मैं ना खा नहीं सका हूँ, घर जा रहा हूँ। कहकर वह द्वार की तरफ दो कदम बढ़ा ही था कि केदार बाबू उठकर थकी सी आवाज में बोल पड़े, आह, जा क्यों रहे हो? बात क्या है यह तो बताओ, आग लगी कैसे? सुरेश ने जैसे रूठे हुए से कहा, सो नहीं जानता। तुम वहां गए थे कब? पाँच छः दिन पहले। मैंने अभी भोजन नहीं किया, अब देर नहीं कर सकता। कह के फिर जाने का उपक्रम करते ही केदार बाबू बोले, आहा, नहाना खाना तो देख रहा हूँ किसी का नहीं हुआ, मगर जंगल में तो नहीं आए, यह भी घर ही है, यहाँ भी नौकर चाकर हैं। अचला बैरों को आवाज़ दो ना, खड़ी क्या हो, बैठो सुरेश, माजरा क्या है खोल कर बताओ। सुरेश पलट कर बैठ गया। जरा चुप रहा, फिर बोला, रात सो रहा था, महिम की चीख पुकार से निकला, देखता हूँ कि सब धूं धूं जल रहा है। फूस की झोंपड़ी, बुझाने का कोई उपाय नहीं, वह बेकार कोशिश किसी ने की भी नहीं, सब राख हो गया। हैं, सब जल गया? केदार बाबू उछल गए। कुछ भी निकाला ना जा सका? अचला के गहने? हाँ, वे बच गए, गनीमत है। कहकर एक लंबा निश्वास छोड़कर वे बैठ गए। कुछ देर चुप रहकर बोले, फिर भी आग लगी कैसे? सुरेश ने कहा, कहा तो आपसे इस बात का पता अभी नहीं चला है, लेकिन इतना मैं देख आया हूँ कि गांव में उसका कोई खास हितैषी नहीं है। नहीं है? नहीं। केदार बाबू और कुछ नहीं बोले। बड़ी दूर तक चुप देर तक चुप बैठे रहे। आखिर एक गहरा निश्वास छोड़ते हुए उठकर बोले, जाओ नहा लो सुरेश, अब देर ना करो, देखो चलकर क्या कुछ बन बना रहा है। और उसे साथ लेकर कमरे से बाहर चले गए। खान पान के बाद उन्होंने सुरेश को जाने नहीं दिया। एक आराम कुर्सी पर वह अध्र निंद्रा अवस्था में पड़ा था। अचला वही जो नहाकर अपने कमरे में गई तो दरवाजे को बंद किए रही, सो उसका पता नहीं। चैन ना था सिर्फ केदार बाबू को। अब तार आने ना आने का कोई मतलब ना था, लेकिन उसी के लिए बेताबी से इधर उधर घूमते हुए शाम के समय सोना ठीक नहीं कहते हुए उन्होंने बेटी को बुलवाया और बोले, तुम लोगों ने तो बताया उसने तार भेजा है। तार भेजा है? कहाँ है? कुछ पता तो नहीं इसका। तुम लोग ट्रेन से चलकर आ पहुंचे और तार की खबर अभी तक नहीं पहुंची। अच्छा ठहरो, देखता हूँ। और बेटी के उत्तर का इंतजार किए बिना ही वे चप्पल फटफटाते हुए तेजी से नीचे उतर गए और थोड़ी ही देर में नीचे से उनकी तेज आवाज़ सुनाई देने लगी। अचला की दाई से वह तरह तरह की जिरह करने लगे और वह बेचारी अचरज से बार बार प्रतिवाद करने लगी, जो अपनी आंखों देखाई कि आग लगी, घर द्वार राख हो गया और आप क्या कह रहे हैं नहीं जला है। सोचा सोच कर देखें, आग ही नहीं लगी तो घर दरवाजा जलकर राख कैसे हो गया होता।
सुरेश सब सुन रहा था। नजर उठाकर उसने देखा, चौखट पक, पकड़े खड़ी खड़ी उड़े हुए चेहरे से अचला एक एक बात को पी रही है। सूखे उपहास के ढंग से कहा, तुम्हारे बाबूजी को हो क्या गया बता सकती हो? अचला ने चौंक कर देखा, कहा नहीं। सुरेश, मैं बेखटके कह सकता हूँ, नहीं यकीन नहीं है। उनका ख्याल है आग लगने का किस्सा हमने गढ़ लिया है। और जरा देर थम कर बोले, असली बात का पता आखिर एक न एक दिन चल ही जाएगा, लेकिन उनका संदेह कुछ ऐसा है कि मेरा यहाँ आना असंभव हो उठा। तो अब आप क्या यहाँ नहीं आएंगे? सुरेश, मुमकिन है नहीं। आखिर मेरा भी तो कुछ आत्मसम्मान है। किसी आदमी से मेरा बैग मेरे यहाँ भिजवा देना। अचला ने सिर खिलाकर कहा, अच्छा, लेकिन उसके यहाँ आने ना आने के बारे में एक शब्द ना बोली। कल सवेरे ही भिजवा देना, बहुत सी ज़रूरी चीज़ें हैं इसमें। और केदार बाबू की राह देखे बिना ही चला गया। लौटने पर केदार बाबू कुछ चकित जरूर हुए, लेकिन मन में नाखुश थे, ऐसा ना लगा। रात काफ़ी देर तक बिस्तर पर करवट बदलती रही। बाद में अचला उठ बैठी। जी में आया। बरामदे पर टहलती हुई वह बाहर के लोगों को सड़क पर आते जाते देखकर थोड़ी अन्यमनस्क हो जाए। कमरे के उस ओर वाले दरवाजे को खोलकर वह बरामदे में आई। देखा बैठक की रोशनी अभी जल रही थी। पहले यह मन में आया कि नौकर शायद गैस बंद करना भूल गए, लेकिन कुछ ही दूर बढ़ने पर पिता की आवाज़ कानों में पड़ी। उसके आश्चर्य की सीमा न रही। वे सदा दस बजते बजते सो जाते हैं, मगर आज साढ़े दस बज गए। परंतु देखा कि तुरंत दाई की आवाज़ सुनाई पड़ी। वह कह रही थी, पति चल बसे, मृणाल दीदी अब पति के घर को संभालेंगी, ऐसा मुझे तो नहीं लगता बाबू। जमाई बाबू से दादा पोती का रिश्ता है, वही जाने। केदार बाबू हूं करके रह गए। अचला समझ गई कि इसके पहले भी काफ़ी बातें हो चुकी हैं, मृणाल के बारे में, महिम के बारे में, उसके बारे में, बाकी कुछ नहीं छूटा है। लेकिन कहीं अपने बारे में अपने ही कानों निहायत कटु बातें सुननी पड़े, इस डर से वह जैसे चुपचाप आई वैसे ही चुपचाप चल देना चाहती थी। लेकिन लेकिन ना जाने किस बात ने लोहे की जंजीरों से उसके पांव बांध दिए। कुछ देर चुप रहकर केदार बाबू ने पूछा, तब तो दोनों में पटी नहीं, यह कहो? दाई, रत्ती भर भी नहीं, तिल भर भी नहीं बाबू, एक दिन भी नहीं। इस दाई को अचला आज तक नदान ही समझती थी। आज पता चला बुद्धि उसे किसी से कम नहीं है। केदार बाबू मिनट भर चुप रहकर फिर बोले, तो कल रात किसी को खाना नसीब नहीं हुआ क्यों? सुरेश के जाने के बाद से लगभग लड़ते झगड़ते ही बीता। दाई का जवाब सुना न जा सका, लेकिन पिता की बात से ही समझ में आ गया कि गर्दन हिलाकर उसने क्या राय जाहिर की, क्योंकि दूसरे ही क्षण केदार बाबू एक गहरा निश्वास छोड़कर बोले, मैं पहले ही जानता था कि एक दिन यह नौबत तो आएगी। आजकल लड़के लड़कियां माँ बाप की बातों की परवाह कहाँ करते हैं, नहीं तो मैं मैं तो करीब करीब सब राह पर ले आया था। आज उसे चिंता किस बात की होती।
कहकर उन्होंने फिर एक निश्वास फेंका, वह भी जैसे साफ सुनाई पड़ा। दाई ने पूरी हमदर्दी के साथ छूटते ही कहा, आप ही कहें बाबू, नहीं तो आज चिंता किस बात की थी? कैसे तो एक गवई गांव में माटी का घर वह भी ना रहा, और मेहमान भी तो। कहकर उसने बात को अधूरा ही रखकर एक लंबे निश्वास से काफी दूर तक ठेल दिया। भाग्य है, भाग्य है, केदार बाबू कुछ देर चुप रहकर बोले। फिर अच्छा तू जा, उसे रुखसत करके बत्ती गुल करके वे बैरों को पुकारने लगे। अचला पांव दबाए धीरे धीरे अपने कमरे में जाकर पड़ी रही। पिता की उदारता, उनके सज्जनता बोध की धारणा कभी भी उसके मन की में ऊंची नहीं रही थी, लेकिन वह इस हद तक नीचे हैं कि वे घर की दाई से भी अकेले में ऐसी चर्चा कर सकते हैं। अचला यह नहीं सोच सकती थी। आज उसका मन छोटा होकर जमीन पर लौट रहा था, पर उसका पति, उसका पिता, उसकी दासी, उसका मित्र सभी उसकी तरह धूल में पड़े हैं, तो किसका सहारा लेकर वह जमीन से ऊपर भी उठ सकेगी कभी? इस भरोसे की तो वह कल्पना भी नहीं कर सकी। केदार बाबू भी दुनिया के और लोगों की तरह दोष गुण वाले ही आदमी थे। लड़की के ब्याह के लिए पढ़े लिखे दामाद संपन्न घर की ही उन्होंने कामना की थी। महिम लड़का भला है, एमए पास है, गांव में रहने खाने की व्यवस्था है, लिहाजा उसके हाथों बेटी को सौंपना उन्होंने सौभाग्य ही समझा था। लेकिन एकाएक एक दिन उसका धनी दोस्त सुरेश अपनी गाड़ी पर आकर उल्टा बताकर जब खुद ही ब्याह का उम्मीदवार बन बैठा, तो दोनों की माली हालत का लेखा लगाकर महिम को जवाब देकर सुरेश को अपनाने में केदार बाबू को जरा भी आपत्ति नहीं हुई। प्यार के बारीक तत्वों से उन्हें कोई वास्ता ना था। उसकी धारणा थी कि लड़कियां पति के रूप में उसी को अच्छा समझती हैं जिसके पास गाड़ी पालकी चढ़कर गहना कपड़ा पहनकर आराम से रह सके। लिहाजा बेटी को सुखी बनाना ही अगर पिता का कर्तव्य है तो ऐसे एक अपने आप आए हुए मौके को हाथ से निकलने देना ठीक नहीं। यह तय करके ही उन्होंने खास कुछ विशेष चिंता नहीं करनी पड़ी। यहाँ तक कि विवाह के पहले ही दामाद से पाँच हजार कर्ज लेना भी अनुचित न लगा और उसे चुकाने की दुश्चिंता ने भी उन्हें परेशान नहीं किया, इसलिए कि यह तो घर उसी का रहेगा। मगर इस हतभागी लड़की ने सब कुछ पंड कर दिया। हरगिज राजी ना हुई। लाचारी में उन्हें महिम के हाथों ही बेटी को सौंपना पड़ा, लेकिन इस दुर्घटना से उनके शोभ की सीमा न रही। उसके सिवा जो बात उन्हें अपने आप कबूल करनी पड़ी वह यह है कि रुपया अब लौटा देना चाहिए, लेकिन चूंकि कर्ज की लिखा पढ़ी ना थी और वसूल करने का उपाय भी उतना स्पष्ट और प्रांजल न था, इसलिए उस चिंता को भी वे मन में उतना महत्व नहीं दे सके। लिहाजा यह सवाल मन में उठा, लेकिन जवाब वैसा ही धुंधला रहा। अचला ससुराल चली गई। इसके बाद सुरेश का आना जाना, घनिष्ठता केदार बाबू को पसंद न थी। घर में नहीं नहीं है यह कहलाकर ज़्यादातर भेंट भी नहीं करते थे, लेकिन उसे चाहते थे, इसलिए बेटी के दुर्व्यवहार से वे मन ही मन लज्जित हो दुखी ही रहते थे। ऐसे ही दिन बीत रहे थे कि अचानक एक दिन वे खासे बीमार पड़ गए।
सुरेश ने आकर इलाज किया, बेटे से भी ज़्यादा सेवा जतन करके उन्हें स्वस्थ कर दिया। कर्ज की बात उन्होंने खुद उठाई तो यह कहकर टाल गया कि वह तो मैंने दोस्त को दहेज में दिया है। उसी दिन से इस युवक के प्रति उनका स्नेह प्रतिदिन गाढ़ा और अकृत्रिम होने लगा। यहाँ तक कि कभी कभी बेटी के लिए मन में अभिशाप आता। हतभागिनी ऐसे रतन को ना पहचान सकी, उपेक्षा से छोड़कर चली गई, इसकी सजा कभी ना कभी तो उसे जरूर मिलेगी। इस मामले में महिम उन्हें फूटी आंख नहीं सुहाता था, यह सही है, लेकिन उनकी बेटी नारी धर्म को गंवाकर पति को त्यागने की कलंक कालीमा सारे बदन में पोत कर उन्हीं के यहाँ आएगी, यह उन्होंने स्वप्न में भी न सोचा था। इस महापाप से में जिस आदमी ने उसे मदद की वह कितना ही बड़ा क्यों ना हो, पिता के मन का भाव क्या होगा यह समझना भी कठिन नहीं। दूसरी ओर पिता के लिए बेटी का मनोभाव चाहे जो रहा हो, जिस दिन से वे सिर्फ रुपए के नाते महिम के बदले सुरेश के हाथों से सौंपने को तैयार हो गए थे और कर्ज चुकाने का कोई उपाय न रहने के बावजूद उससे कर्ज लिया था, उसी दिन से आदमी के रूप में केदार बाबू अचला की निगाहों में काफ़ी नीचे उतर आए थे। वह अश्रद्धा कल रात सौगुनी ज़्यादा बढ़ गई, जब उसने अपने कानों सुना कि बेटी के चरित्र के बारे में छिपकर नौकरानी की राय लेने में भी उन्हें जरा भी हिचक नहीं हुई। लेकिन उसके साथ साथ अचला आज अपने को भी देख पाई। उसके रोंगटे खड़े हो गए। उसकी नज़र में आया कि जब उसने अपने पति से के मुँह से यह कहा कि वह उसे प्यार नहीं करती, तब नारी की सर्वोत्तम मर्यादा भी उसके लिए संसार में समाप्त हो गई। इसलिए आज वह पति के आगे छोटी हो गई, पिता के आगे छोटी है, दाई के आगे भी छोटी है, यहाँ तक कि सुरेश जैसे आदमी की नज़र में भी इतनी छोटी है कि उसे लालसा संगनी बनाने की कल्पना भी उसकी दुराशा नहीं। लेकिन वास्तव में क्या सही है, कितनी छोटी है वह। अभी अभी उस दिन वह जिसके प्यार को सब पर विजयी बनाने के लिए सभी विरोधों, सभी प्रलोभनों को पार कर गई थी, इसी बीच क्या यह बात सब कोई भूल गए? उसे सुरेश के साथ भेज देने के बावजूद पति ने उसकी कोई खोज नहीं ली। उदासीनता का गहरा अपमान और लांछना रात भर मानो उसे आग में झुलसाता रहा। सुबह देर से नींद टूटी। सूरज की तरुण किरणें झरोखों से आकर कमरे के फर्श पर पड़ रही थी। वह बिस्तर पर उठ बैठी और सिरहाने की खिड़की खोलकर चुपचाप रास्ते की तरफ देखती रही। कलकत्ते की सड़कों पर जन प्रवाह का विराम नहीं। कोई काम से निकला था, कोई घर लौट रहा था और कोई सुबह की धूप हवा में यूं ही घूम रहा था। यह देखते हुए अचानक याद आया कि ऐसे समय अपने घर में तो कोई नहीं बैठा है। मैंने ही ऐसा कौन सा गुनाह किया है कि मुंह नहीं दिखा सकती और अपने को कैद करके रखा है। गुनाह कुछ किया भी हो तो उनसे किया है, उसकी सजा भी वही देंगे, किंतु नाहा की जो कोई दंड देने आए तो उसे ही सिर झुकाकर क्यों उठा लो। अचला तुरंत उठ बैठी और सारी ग्लानि को मनोबलपूर्वक झाड़ फेंक कर हाथ मुंह धोया, कपड़े बदले और बैठक में आ गई।
केदार बाबू आराम कुर्सी पर बैठे अखबार पढ़ रहे थे। उन्होंने एक बार नज़र उठाकर देखा और फिर अखबार पढ़ने में मग्न हो गए और थोड़ी ही देर में के बाद बैरा केतली में चाय का पानी और दूसरे सामान रख गया। केदार बाबू उठकर आए, अपने लिए एक प्याला चाय तैयार करके ले गए और अखबार लेकर फिर आराम कुर्सी पर बैठ गए। अचला नज़र झुकाए पिता का आचरण देखती रही, परंतु खुद जाकर चाय तैयार कर देने या कुछ पूछने की हिम्मत भी न हुई और इच्छा भी नहीं थी। लेकिन घर में काठ की मूर्त सा इस तरह मुंह बंद रखना भी मुश्किल, यहाँ तक कि इस तरह ज़्यादा दिन तक एक घर में उनके साथ रहना संभव और उचित है या नहीं, और ना हो तो वह क्या करेगी। इस दूसरा मसले पर कहीं अकेले बैठकर जरा सोचने के लिए वह उठना ही चाहती थी कि विस्मय से उसने देखा सुरेश आ रहा है। उसने हाथ उठाकर केदार बाबू को नमस्ते किया। केदार बाबू ने सिर उठाकर जरा गर्दन हिलाई, फिर अखबार पढ़ने लगे। सुरेश कुर्सी खींचकर बैठ गया। चाय का सामान ले जाने के लिए जैसे ही बैरा कमरे में आया, वह बोला, मेरा बैग कहाँ है? उसे मेरी गाड़ी पर रखा हो तो हजामत बनाने तक का सामान उसी में है, देर मत करो, मुझे तुरंत जाना है। जी कहकर उसके चले जाने के बाद सारे कमरे में सन्नाटा छा गया। थोड़ी देर में हठात सुरेश पूछ बैठा, महीम की कोई खबर मिली? केदार बाबू उसकी ओर बिना देखे बोले, नहीं। ताज्जुब है, सुरेश बोला। उसके बाद फिर सब चुपचाप। बैरे ने आकर बताया, बैग गाड़ी में रख दिया है तो मैं जा रहा हूँ। महीम की चिट्ठी आई तो मुझे जरा खबर कर देंगे। सुरेश उठने लगा कि एकाएक हाथ का अखबार नीचे फेंक कर केदार बाबू बोल उठे, तुम जरा ठहरो सुरेश, मैं भी आया। और उसकी ओर ताका तक नहीं, चप्पल चटकाते हुए वे तेजी से ही चले गए। अब तक अचला नज़र झुकाई ही थी। केदार बाबू के चले जाने पर सुरेश ने जैसे ही नज़र उठाकर देखा, अचला की डरी, दुखी और मलिन आंखें दिखाई दी। पूछा, बात क्या है? मुंह नीचे किए अचला ने सिर्फ गर्दन हिलाई। सुरेश ने कहा, मैं कितना दुखी हुआ, कितना लज्जित, यह कह नहीं सकता। अचला वैसी ही मुंह नीचे किया बैठी रही। वह फिर बोला, तुम्हारे पिताजी मुझे इतना नीच, ऐसा पाषाण सोच सकते हैं, यह तो मैं कभी स्वप्न में भी नहीं सोच सकता। इस शिकायत का भी अचला ने कोई जवाब नहीं दिया, वैसी ही स्थिर बैठी रही। सुरेश ने कहा, मेरी इच्छा हो रही कि इसी वक्त महीम के पास जाकर उसे बात ना पूरी कर सका और केदार बाबू लौट आए। उनके हाथ में एक छोटा सा कागज था। सुरेश के सामने मेज पर उस कागज को रखते हुए बोले, तुम्हारे उस रुपए की रसीद आजकल करते नहीं दी जा सकी। पाँच हजार का हैंड नोट ही लिख दिया है, सूद शायद ना दे सकूं, लेकिन मकान तो रहा है, इससे मूल भर तो वसूल हो ही जाएगा। सुरेश कुछ देर हक्का भक्का सरा बोला, मैंने तो आपसे हैंड नोट नहीं मांगा केदार बाबू। केदार बाबू बोले, तुमने मांगा अवश्य नहीं, मगर मुझे तो देना चाहिए। अब तक नहीं दे पाया, यही बहुत बड़ा अन्याय हो गया है सुरेश। इसे जेब में रख लो, बूढ़ा हो गया हूँ, अचानक कहीं चल बसूं तो तुम्हारे रुपए का गोलमाल हो सकता है। सुरेश ने आवेग के साथ जवाब दिया, महीम और चाहे जो करे केदार बाबू, रुपए का कभी गोलमाल नहीं कर सकता। इस पर आप खुद भी जानते हैं कि मुझे ये रुपए नहीं चाहिए, यह मैंने मित्र को दहेज दिया है।
केदार, तो वह अपने मित्र को ही देना, मुझे नहीं। जो मैंने लिया है यह मेरा ऋण है। खैर, दोस्त को ही दूंगा, सुरेश ने कहा। कहकर सुरेश ने कागज मेज पर से उठाया और दो कदम पीछे हटकर अचला के पास जाकर खड़ा हुआ कि केदार बाबू ज्वालामुखी भभक कर चीख उठे। खबरदार सुरेश, कल से मैंने बहुत अपमान चुपचाप बर्दाश्त किया है, लेकिन मेरी आंखों के सामने मेरी बेटी को तुम रुपए दे जाओ, हरगिज बर्दाश्त ना करूंगा, कहे देता हूँ। कहकर कांपते कांपते आराम कुर्सी पर बैठ गए। सुरेश पहले तो चौंक कर केदार बाबू की तरफ ताकता रह गया। उनके उस तरह से बैठ जाने पर उसने उदास होकर अचला की ओर मुड़कर देखा। अचला पल भर में मानो पत्थर की हो गई। बड़ी कोशिश करके सुरेश ने तो क्या कहना चाहा, लेकिन उसके सूखे गले से एक अव्यक्त आवाज के सिवा और कुछ नहीं निकला। फिर मुड़कर मुड़कर देखा, केदार बाबू दोनों हथेलियों से मुंह छिपाए पड़े थे। उसने और कुछ कहने की कोशिश भी न की। कुछ क्षण संसा रहकर आखिर धीरे धीरे चला गया। वह चला गया, लेकिन बाप बेटी दोनों ठीक ही बैठे रहे। दीवार घड़ी की टिक टिक के सिवा कमरे में एक बेरहम चुप्पी छा रही थी। सुरेश की रबड़ टायर वाली गाड़ी फाटक पार हो गई। वह घोड़ों के टापों से ही समझ में आ गया। दूसरे ही क्षण बैरे ने अंदर आवाज दी, बाबू। केदार बाबू ने नजर उठाकर देखा, उसके हाथ में कागज का एक टुकड़ा था। और कुछ कहना ना पड़ा, वे उछल पड़े और अपना दायां हाथ बढ़ाकर चित्कार कर उठे, ले जा मेरे सामने से, निकल जा कहता हूँ। बैरा मालिक का रवैया देखकर अबाक रह गया और भाग खड़ा हुआ। उसके जाते ही जलती आंखों से बेटी को देखते हुए गले की आवाज पर एक पर्दा और चढ़ाकर वे बोले, नास बेटा, फिर किसी बहाने मेरे यहाँ आया तो पुलिस के हवाले करूंगा, यह तुमसे कह ही देता हूँ अचला। अपना नाम सुनकर अपना निहायत पीला पड़ा चेहरा उठाकर अचला चुपचाप पीड़ित आंखों से पिता को देखती रह गई। वे बोले, रुपए बिखेर कर बाप की आंखों को बंद नहीं किया जा सकता, यह बात अब पाषाण रखे। बेटी इस पर भी चुप रही, लेकिन उसकी मलिन आंखें धीरे धीरे तेज होने लगी। पिता को नजर में न आए, लेकिन उन्होंने तर्जनी तान कर कहना शुरू किया, हैंड नोट फाड़कर बाप को घूस नहीं दिया जा सकता, यह बात उसे समझाकर तब छोड़ूंगा मैं। मैं यह घर बेचकर कर्ज अदा करके जो जी चाहे जहां चला जाऊंगा, मुझे कोई रोक नहीं सकता। कान खोल कर सुन लो। अब अचला ने बात कही। शुरू में रुकावट पड़ी, पर बाद में स्थिर अवलिचित स्वर में किया, कर्ज बिना दिए घर मेरे लिए छोड़ जाएंगे, मैं क्या यही आशा रखती हूँ? तुम ना करते तो यह काम मुझे ही करना पड़ता। केदार बाबू और भी गर्म होकर बोले, तुम लोग जो जी आए करो, उसी के मारे तो मैं भले समाज में मुंह दिखाने लायक नहीं रहा, यह मालूम है? अचला ने वैसे ही शांत और दृढ़ स्वर में कहा, नहीं नहीं मालूम। मैंने ऐसा कुछ अगर किया होता जिसे समाज में तुम मुंह नहीं दिखा पाते तो इससे पहले मेरा ही मुंह तुम लोग देख नहीं पाते। वहाँ और किसी चीज़ का अभाव चाहे हो, डूब मरने लायक पानी का अभाव नहीं था। कहते कहते रुलाई से उसका गला भरा। कल से तुम मेरा जो अपमान कर रहे हो, चूंकि झूठ है, लेकिन यह भी जानती हूँ नहीं तो यहाँ पहुंचकर उसका गला बिल्कुल बंद हो गया। मुंह पर आंचल रख कर किसी तरह रुलाई रोकते हुए वह अपने कमरे में भाग गई। केदार बाबू एक बारगी हक्का बक्का हो गए। रंज होने, आघात, शोक करने यानी कन्या के दूषित आचरण से हर तरह का गहरा दुख उठाने की स्थिति महज उन्हीं की हुई है, यह उनकी धारणा थी। लेकिन दूसरा पक्ष भी अचानक उन्हीं के आचरण को नितांत निंदनीय कहते हुए मुंह पर झिड़क कर तीखे अभिमान से चल सकता है, उसकी संभावना उन्होंने स्वप्न में भी नहीं की थी। सो कुछ क्षण हक्के बक्के खड़े हुए धीरे धीरे बैठ गए और सिर पर हाथ फेरते फेरते बार बार कहने लगे, यह लो फिर दूसरी घटना। इसके बाद बाप बेटी के आठ दस दिन कैसे निकले यह सिर्फ अंतर्यामी ने ही देखा। अचला अपने कमरे से निकली ही नहीं। घर के नौकर चाकरों के सामने भी मुंह दिखाना उसे असंभव था। पिछले दिनों की तरह सड़क देखकर ही समय काटने के ख्याल से वह खुली खिड़की के सामने बैठी थी। जाड़े के दिन दोपहर के साथ साथ धुंधली छाया मानो आसमान में धीरे धीरे धरती पर उतर रही थी। उस धुंधलेपन में अपने सारे जीवन का क्या तो एक अज्ञात संबंध हृदय की गहराई से अनुभव करके उसका मनुष्य स्वल्प वायु बेला की तरह निःशब्द अवसन होता जा रहा था। यह नहीं कि आंखें उसकी ठीक से कुछ देख रही थी, पर जैसी आदत थी ऊपर नीचे अगल बगल उसकी निगाह से बच नहीं पा रहा था। एक जैसी बैठी बैठी जब बेला बीत चली तो अचानक उसने देखा फिर से सुरेश की गाड़ी उसके फाटक में घुस रही है। बात की बात फिर उसका चेहरा फीका हो गया और पुलिस को देखकर चोर जैसे बेतहाशा भागता है उसी तरह वह खिड़की के सामने से अपनी बिस्तर पर जाकर सोई रही। लगभग बीस मिनट के बाद उसके दरवाजे पर खटखट हुई और बाहर से पिता का स्निग्ध स्वर पूछा, जाग रही हो बेटी? मगर फिर भी जवाब ना मिला और भी कोमल स्वर में बोले, दिन ढल रहा है बेटी, उठो, सुरेश की फूफी तुम्हें लेने आई है, महिम बहुत बीमार है। अचला ने उठकर चुपचाप दरवाजा खोल दिया और सुरेश की फूफी अंदर आई। झुककर अचला ने उनके पैरों की धूली ली। केदार बाबू सबसे पीछे कमरे के भीतर आए और बिस्तर पर एक किनारे बैठकर बेटी से बोले, तुम लोगों के चले आने के बाद से ही महिम को जोरों का बुखार आ गया। मेरा ख्याल है ठंड लगने और दिशिनता से यह बुखार आया। उसके बाद सुरेश की फूफी से बोले, मैं तो सोच के परेशान था, आखिर इन लोगों को भेज देने के बाद से खबर क्यों नहीं भेजी। सुरेश दीर्घजीवी हो, वह सोच समझकर इन्हें ना ले आया होता तो क्या होता, भगवान ही जाने। स्नेह भरे अनुताप से बूढ़े का गला भराया। अचला चुपचाप सब सुनती रही, पर उसने कोई सवाल नहीं किया और ना ही कोई चंचलता जाहिर की। सुरेश की फूफी ने अचला की बाह पर अपना दायां हाथ रखकर शांत स्वर में कहा, डरने की बात नहीं बिटिया, दो दिन में ही वह ठीक हो जाएगा। अचला ने कुछ कहा नहीं, फिर से एक बार उनको झुककर प्रणाम करके अलगनी पर से चादर उतारकर वह जाने के लिए तैयार हो गई। सर्दी की शाम, इस ठंड में बिना कोई गर्म कपड़ा पहने उसी रूप में वह बाहर आ गई। उसको तैयार होते देख बूढ़े पिता के जी को चोट लगी, लेकिन सुरेश की विधवा फूफी उस पहनावे को देखकर उसे टोकने की इच्छा नहीं हुई। वे सिर्फ इतना ही बोले, चलो बिटिया मैं भी चलता हूँ, और चप्पल पहने सबसे आगे सीढ़ियों से वह नीचे उतर गए। अचला को महिम से सबसे बड़ी नाराजगी इस बात थी कि स्त्री होने के बावजूद उसे पति का सुख दुख में भाग लेने का मौका नहीं मिला। इसके लिए भी सुरेश भी अपने दोस्त से बचपन से ही काफ़ी झड़क झगड़ता आया था, पर कोई नतीजा नहीं निकला। कंजूस के धन की तरह उस चीज को सदा सारी दुनिया से बचाकर महिम कुछ इस तरह से अगोरता रहा है कि दुख दुर्दिन में भी किसी की मदद लेना तो दूर है, किसी को वह अपना अभाव तक नहीं समझा पाता था। लिहाजा घर जब जलकर राख हो गया और बाप दादाओं के उस राख की ढेर के बदले हुए मकान की देखकर महिम के मन को चोट लगी। इससे उसके मुंह को देखकर अचला समझ नहीं सकी। मृणाल विधवा हो गई, इसमें उसके भी स्वामी के दुख का अंदाजा करना वैसा ही असंभव था जिस दिन अचला ने मुंह पर कह दिया था कि वह उसे प्यार नहीं करती। महिम के लिए वह कितना बड़ा आघात था। उसके बारे में भी अचला अंधेरे में ही रही, मगर इतनी नासमझ भी वह नहीं थी कि सभी प्रकार के दुर्भाग्य की घड़ी में पति की निर्निवार उदासीनता को सत्य ही कबूल कर लेने में उसके जी में कोई खटका ही ना हो। इसलिए उस दिन स्टेशन पर पति के दृढ़ शांत मुखड़े को बार बार देखकर तमाम रास्ता सिर्फ यही सोचती आई थी कि सहिष्णुता को उस झूठे नकाब की ओट में उसके वास्तविक मुख का स्वरूप जाने कैसा है। आज जब उसकी बीमारी को लघु और स्वाभाविक घटना का रूप देने के लिए केदार बाबू ने कहा तो ताज्जुब नहीं हुआ, बल्कि इतनी बड़ी दुर्घटना के बाद ऐसे ही कुछ की आशंका मुझे थी तो अचला के मन में जो भाव एक क्षण के लिए उदय हुआ उसे उत्कंठा भी नहीं कहा जा सकता। सुरेश की रबर टायर वाली गाड़ी तेजी से दौड़ रही थी। फूफी एक और का दरवाजा खींचकर चुप बैठी थी और उनकी बगल में अचला पत्थर की मूर्ति भांति बैठी थी। अकेले केदार बाबू किसी तरफ से कोई उत्साह ना पाकर रास्ते की ओर देखते हुए बकते चले जा रहे थे। सुरेश जैसा दयावान, बुद्धिमान, गुणवान तरुण देश में दूसरा कोई नहीं। महिम के गवारपन से तो मैं उब गया हूँ। जहाँ आदमी ढूंढे ना मिले, डॉक्टर, वैद का नाम नहीं, सिर्फ चोर डकैत और गिदड़ रहते हैं, ऐसे गांव में जा बसने का कोई कोई कैसे सोच सकता है। ऐसे ही बेसैर पिर की बात बिना सोचे मुझे बोले जा रहे थे। इसका भी कारण था। केदार बाबू वास्तव में ऐसी हल्की प्रवृत्ति के आदमी थे, ऐसी बात नहीं, लेकिन आज उनके हृदय का गूढ़ आनंद संयम के किसी अवरोध का मान ही नहीं रहा था। अपने परम मित्र सुरेश से खुलकर विवाद, इकलौती लड़की का मौन विद्रोह और सबसे बढ़कर कुत्सित और भौंडी आशंका का दबाव पिछले कई दिनों से उनकी छाती पर चक्की सा सवार था। आज फूफी के अचानक आ जाने से वह बोझा सहसा गायब हो गया था। महिम की बीमारी को मन में वैसे महत्व ही नहीं दिया। उस रात की दैवी दुर्घटना से सर्दी खाकर थोड़ा बुखार ही आ गया होगा, तो वैसी कोई चिंता की बात नहीं। फूफी ने दो तीन दिन में चंगा होने का दिलासा दिया। शायद इतना भी समय ना लगे, शायद कल ही ठीक हो जाए। बीमारी के बारे में उन्होंने यह सोच रखा था, लेकिन असली बात यह है कि सुरेश उसे अपने यहाँ लिवा लाया और किसी बहाने उसकी स्त्री को उसके पास पहुंचाने के लिए अपनी फूफी तक को भेज दिया। बेटी दामाद में कुछ दिनों से मन मुटाव चल रहा था। दाई की जुबानी सुनी इस बात को वह भूल ना सके थे, इसलिए यह सारा कुछ उसी दाम्पत्य का कलब का नतीजा है। इस सत्य के जाहिर हो जाने से इस भगजक में भी उन्हें बड़ी आत्मग्लानि की के साथ यह लगने लगा कि वहां पहुंचकर उस निर्दोष और भले युवक की तरफ वे नज़र उठाकर देखेंगे कैसे। लेकिन उनकी बेटी के सर्वांग में एक कठोर नीरवता विराज रही थी। बीमारी खास कुछ नहीं, यह उसने भी समझा था, पर वह यह नहीं समझ पा रही थी कि आखिर सुरेश उसे पकड़ कैसे लाया। इतना तो उसने स्वामी को पहचाना था। शाम हो गई थी, रास्ते की गैस बत्तियां जल चुकी थी। गाड़ी सुरेश के मकान के फाटक में घुसी और बरामदे के पास जाकर लगी। उचक कर केदार बाबू ने देखा और घबराकर बोले, दो दो गाड़ियां क्यों खड़ी है? अचला की चकित दृष्टि तुरंत उधर गई। उसने देखा एक प्रवीण अंग्रेज को सुरेश अदब के साथ गाड़ी पर सवार करा करा रहा है और साहबी पोशाक में एक बंगाली सज्जन बगल में खड़े हैं। पलक मारते ही वह समझ गई कि ये दोनों डॉक्टर हैं। वे चले गए तो यह गाड़ी पोर्टिको में जाकर लगी। सुरेश खड़ा था। केदार बाबू ने चिल्लाकर पूछा, महिम कैसा है सुरेश, बीमारी क्या है? ठीक है आइए, सुरेश ने कहा। लेकिन बीमारी क्या है सो तो कहो। सुरेश, बीमारी का नाम बताऊं तो आप समझ नहीं सकेंगे केदार बाबू। बुखार है, छाती में थोड़ी सर्दी जमी है, लेकिन आप उतरे तो सही, उन्हें उतर आने दे। केदार बाबू ने उतरने की जरा कोशिश ना की। बोले, थोड़ी सी सर्दी जम गई तो इसका इलाज तो तुम खुद ही कर सकते हो, आखिर मैं कोई दूध पीता बच्चा तो नहीं हूँ। दो दो डॉक्टर क्यों हैं यहाँ, और अंग्रेज डॉक्टर? कहते कहते उनकी आवाज़ कांपने लगी। सुरेश करीब आ गया, हाथ पकड़कर उन्हें उतारते हुए बोला, फूफी अचला को अंदर ले जाओ, मैं आता हूँ। अचला ने किसी से कुछ पूछा ताचा नहीं, अंधेरे में उसकी शक्ल भी नहीं दिखाई पड़ी। उतरते समय पायदान पर उसका पाँव लड़खड़ाने लगा। यह भी किसी ने नहीं देखा और यह भी किसी को नजर न आया कि वह जैसी चुपचाप आई थी वैसे ही चुपचाप फूफी के पीछे पीछे भीतर चली गई। दो एक मिनट बाद जब पर्दे को हटाकर वह कमरे में दाखिल हुई तो महिम शायद अपने घर के बारे में ना जाने क्या कह रहा था। उस लड़खड़ाती आवाज़ के दो एक शब्द कानों में पहुंचते ही समझना बाकी ना रहा कि वह अलबल बक रहा है कि रोग कितना ज़्यादा बढ़ चुका है। जरा देर दीवार का सहारा लेकर अपने को संभाला। सिरहाने बैठकर जो स्त्री माथे पर बर्फ पट्टी रख रही थी उसने उलटकर देखा और धीरे से उठकर आई, झुककर प्रणाम करके सीधी खड़ी हुई। विधवा का वेश, बाल गर्दन तक छोटे छोटे छठे, चेहरे पर युग युग की सभी विधवाओं का वैराग्य मानो गहरा होकर विराज रहा था। मध्यम रोशनी में अचला पहले यह न पहचान सकी कि वह मृणाल है। अब जब दोनों आमने सामने खड़ी थी तो दोनों ही जरा देर के लिए स्तंभित सी रह गई। अचला का सारा शरीर जैसे हिल उठा। क्या तो कहने के लिए होंठ कांपे, मगर शब्द न फूटा। दूसरे ही क्षण उसका बेहोश शरीर टूटी लता की भांति मृणाल के कदमों पर लुढ़क पड़ा। होश में आई तो पाया पिता की गोद में सिर रखे हुए कोच पर पड़ी है एक नौकरानी आंख मुंह से मुंह में गुलाब जल के छींटे दे रही है। पास खड़ा सुरेश धीमे धीमे पंखा झल रहा है। हो क्या गया, यह सोचने में उसे देर लगी, लेकिन याद आते ही लाश से घबराकर उसने उठने की कोशिश की। बाधा देते हुए केदार बाबू बोले, जरा आराम कर लो बिटिया, अभी उठो मत। नहीं, मैं ठीक हूँ बाबूजी। और फिर वह उठने की कोशिश की। पिता ने जबरदस्ती उसे रोककर कहा, उठने की जरूरत नहीं, बल्कि थोड़ी सो जाने की चेष्टा करो। अस्फुट स्वर में सुरेश ने भी शायद इसी बात का समर्थन किया। अचला ने चुपचाप एक बार उसकी ओर ताका। उत्तर में पिता का हाथ ठेलकर सीधी खड़ी होकर बोली, सोने के लिए यहाँ नहीं आई हूँ, मुझे कुछ नहीं है, मैं उस कमरे में जा रही हूँ। इतना कहकर वह बाहर चली गई। इस मकान के कमरों को वह भूली नहीं थी। बीमार का कमरा ढूंढने में उसे देर न लगी। अंदर जाते ही मृणाल ने उसे देखा। बोली, सजली दी, जरा तुम यहाँ बैठो, मैं नित्यक्रम कर लूँ, जरा ख्याल रखना, बर्फ की टोपी लुढ़क ना पाए। मृणाल अपनी जगह पर अचला को बैठाकर चली गई। कठिन न्यूमोनिया रोग दूर होने में देर न लगेगी, लेकिन महिम धीरे धीरे स्वस्थ होने की तरफ ही जा रहा था। अब डर की बात न थी, यह तो सभी देख रहे थे। उसका यह अर्थहीन प्रलाप, आंखों की खोई खोई निगाह शांत और स्वाभाविक होती आ रही थी। दस दिन बाद एक दिन तीसरे पहर महिम शांत भाव से लेटा हुआ था। इस साल सर्दी कुछ ज़्यादा ही पड़ रही थी। इस पर अभी अभी बाहर एक बौछार बारिश भी हो गई थी। रोगी की खाट से सटाकर ही एक बड़ी सी चौकी डालकर उस पर बिस्तरा बिछाया गया था। सब लोग उसी पर अच्छी तरह से कपड़े ओढ़ कर बैठे थे। सबकी आंखों में चिंता रहित तृप्ति की झलक थी। केवल फूफी घर के धंधों में कहीं जुटी थी और केदार बाबू घर से अभी तक यहाँ पहुंच नहीं पाए थे। सुरेश की ओर ताककर हाथ जोड़ते हुए मृणाल ने कहा, अब मुझे छुटकारे का हुक्म मिले सुरेश बाबू, मैं अपने घर जाऊं। इस कड़ाके की सर्दी में बुढ़िया सास मेरी चल ना बसी हो।
सुरेश बोला, अभी क्या उनके जीने की जरूरत रह गई है? नहीं, उनके लिए आपको जाना नहीं हो सकता। मृणाल ने जरा देर के लिए गर्दन घुमाकर एक लंबे विश्वास निश्वास को ही रोका, फिर सुरेश की तरफ देखकर मुस्कुराती हुई बोली, आप ही क्यों, मैंने भी यह सवाल पहले बहुत बार पूछा, पर लगता है अब उनके जाने से ही कल्याण है। लेकिन जो मरने जिलाने के मालिक है उन्हें ही ख्याल नहीं होता तो संसार में आदमी बहुत दुख कष्टों से बच ना जाते। अचला अब तक चुप रही थी। मृणाल की बातों पर शायद उसके पति को ही मौत की बात याद करके बोली, इसके माने जो अंतर्यामी है वे जानते हैं कि हजारों तकलीफ के बावजूद आदमी मरना नहीं चाहता। मृणाल के चेहरे पर एक छिपी वेदना की झलक झांक गई। सिर हिलाकर बोली, नहीं सजली दी, ऐसी बात नहीं। ऐसा समय सचमुच में आता है जब मनुष्य सचमुच ही मौत चाहता है। उस दिन रात को अचानक नींद जो छूटी तो अपनी सास को बिस्तर पर नहीं पाया। जल्दी से बाहर निकली, देखा पूजा घर का दरवाजा जरा सा खुला है। चुपचाप करीब जाकर मैं खड़ी हुई, देखा गले में आंचल डाल हाथ जोड़कर वे देवता से मौत की भीख मांग रही थी। कह रही थी, हे देवता, अगर एक दिन को भी तन मन से मैंने तुम्हारी सेवा की हो तो आज मेरी लाज रख लो। मैं मुक्ति नहीं मांगती, स्वर्ग भी नहीं चाहती, सिर्फ इतना चाहती हूँ कि मुझे शर्मिंदा ना करो ठाकुर, मैं अपना यह मुंह बहू को दिखा नहीं सकती। कहते कहते मृणाल रो पड़ी। इस प्रार्थना में माँ के हृदय की कितनी गहरी वेदना थी यह समझने में किसी को कठिनाई न हुई। सुरेश की तो दोनों ही आंखें भर आई। किसी के भी मामूली दुख पर वह कातर हो उठता है और आज उस पुत्रहीना जननी के मार्मिक दुख की कथा सुनकर उसके हृदय में आंधी बहने लगी। वह जरा देर स्तब्ध होकर जमीन की ओर ताकता रहा और सिर उठाकर उच्छ्वासित स्वर में बोल उठा, अच्छा जाओ दीदी, अपनी बूढ़ी सास की सेवा करके अपना कर्तव्य पूरा करो, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा। इस अभागे देश के पास आज भी अगर गर्व करने को कुछ है तो वह है तुम जैसी नारियां। ऐसी चीज और कोई भी देश में नहीं दिखा सकता। कहकर उसने एक जिज्ञासु दृष्टि से अचला की ओर देखा, लेकिन वह खिड़की से बाहर धूसर मेघ के टुकड़े पर नजर गड़ाए बैठी थी, इसलिए उसकी तरफ से कोई उत्तर न आया। लेकिन शर्माकर मृणाल ने आलोचना को अपने पर से हटाकर दूसरी ओर मुड़ने के ख्याल से झटपट कहा, नहीं नहीं, क्यों है, आप सभी देश की बात जानना चाहते हैं ना? अच्छा सजले दादा से आप बड़े हैं या छोटे? क्यों भला, कहिए तो। मृणाल, मुझे अब आप संबोधन ना करें, मैं दीदी हूँ, पर उम्र में जब छोटी हूँ तो सजले दादा या छोटे दादा कहिए, जल्दी कहिए क्या? अचला ने आसमान की ओर नज़र हटाकर उसकी तरफ देखा। बहुत दिन पहले एक दिन उसने इसी जल्दी और सहजता से उसे सजली दी का नाता जोड़ लिया था, वह बात याद आ गई। लेकिन चूंकि सुरेश को मृणाल के चरित्र की यह खासियत मालूम न थी, इसलिए वह उस औरत की ओर ताकते हुए कौतूहल भरी हंसी के साथ बोला, छोटे दादा, तुम्हारे सजले दादा से मैं कोई डेढ़ साल छोटा हूँ। मृणाल, तो कृपा करके छोटे दादाजी एक आदमी ठीक कर दीजिए, सुबह की गाड़ी से मैं मुझे पहुँचाया है।
सुरेश ने यह नहीं सोचा था कि जाने की अनुमति मिल जाने से वह कल ही जाने को तैयार हो जाएगी, इसलिए वह जरा देर चुप रहा और गंभीर होकर बोला, और दो दिन क्या रुक नहीं सकोगी दीदी? तुम्हारे जिम्मे छोड़कर महिम की ओर से हम लोग निश्चिंत थे। मुझे ऐसा ख्याल नहीं आता कि इस सावधानी और करीने की सेवा करते मैंने अस्पताल में भी किसी को देखा है। क्यों अचला? प्रत्युत्तर में अचला ने सिर्फ सिर हिलाया। सुरेश को चिंतित सा देखकर मृणाल बोली, आप इसके लिए तनिक भी ना सोचें, जिसकी चीज है उसी के हाथों सौंप कर जा रही हूँ, नहीं तो शायद मैं जा भी नहीं सकती। आपको तो याद है हमें किस जल्दी में चला आना पड़ा था, कोई इंतजाम हो कहीं ना करके आई थी। कल आप मुझे छुट्टी दे, फिर जब हुक्म होगा चली आऊँगी। सुरेश फिर कुछ देर के लिए चुप रहा। सहसा बोल उठा, अच्छा मृणाल, उस घोर देहात में एक बूढ़ी सास की सेवा और पूजा करके तुम्हारा समय कैसे कटेगा? मैं केवल यही सोच रहा हूँ। मृणाल के चेहरे पर पीड़ा झलकी। हंसकर बोली, बोली, समय काटने का भार मुझे पर तो नहीं, छोटे दादा जिन्होंने समय को बनाया है वे ही उपाय करेंगे। सुरेश, अच्छा तो यह हुआ, लेकिन तुम्हारी सास तो ज़्यादा दिन जिंदा न रहेगी और डॉक्टर की सलाह के मुताबिक महिम को भी कुछ दिनों के लिए पश्चिम के किसी स्वास्थ्यकर स्थान में रहना होगा। फिर तुम वहाँ अकेली कैसे रहोगी? मृणाल ऊपर की ओर देखकर सिर्फ जरा हंसी, बोली, यह वही जाने। छोटे दादा, शायद आप सब नहीं जानते। मृणाल ने कहा, क्या सब? वही जैसे भगवान नहीं, फिर हम लोगों के लिए शायद आपके मुंह से अवज्ञा का श्वास छूटा। सुरेश ने अचानक इसका कोई उत्तर नहीं दिया। कुछ देर अनमना सा उसकी ओर देखते रहकर हठात गर्दन हिलाकर बोला, नहीं मृणाल, यह बात नहीं है। किसी अजाने भविष्य का भार एक अपने ईश्वर पर छोड़कर वैसे लोग बल्कि हम लोगों से जीत के ही रास्ते पर चलते हैं, यह मैंने खूब देखा है। मगर इस तर्क को छोड़ो भी दीदी, शायद मेरे प्रति तुम्हें नफरत हो जाए। मृणाल ने झट झुककर सुरेश के पैरों की धूल ली, कहा, अच्छा रहे। सुरेश ने अवाक होकर पूछा, फिर क्या हुआ मृणाल? क्या कोई बात नहीं, ये पैरों की धूल ले ली? बड़े भाई के पैरों की धूल लेने के लिए दिन तिथि देखनी पड़ती है। वह हंस पड़ी। अजीब लड़की है, कहकर स्नेह से हंसते हुए अचला की ओर देखकर सुरेश अचरज रह गया। उसे लगा जैसे उसकी सारी शक्ल सावन की काली घटा वाले आसमान से घिर गई है, लेकिन किंतु अचरज के इस धक्के को संभाल कर इस संबंध में सुरेश कुछ पूछे इससे पहले ही अचला मृणाल के साथ तेजी से कमरे के बाहर हो गई। वही आहत सा बैठा सुरेश बार बार अपने ही आप से पूछने लगा, यह फिर क्या हो से क्या हो गया? मृणाल के यूं प्रणाम करने के साथ इसका कैसे तो कोई गहरा संबंध है। इसका वह आप ही आप अनुमान करने लगा, लेकिन वह संबंध है कहाँ? अचानक उसकी पदधूलि लेकर मृणाल चली क्यों गई और साथ ही साथ क्यों उड़ा हुआ चेहरा लिए अचला भी क्यों बाहर हो गई? शुरू से आखिर तक अपनी एक एक बात को जर्रे जर्रे स्मरण करने का पर भी उसे खाक समझ में नहीं आया, क्योंकि उसने खूब समझा कि आस पास ही दो दो इतनी बड़ी घटनाएं कुछ यूं ही नहीं घटी। हो ना हो उसका कोई बुरा आचरण इसकी जड़ है। यह संदेह उसके मन में कांटे सा चुभने लगा।
मगर मृणाल से भी इसके बारे में कुछ पूछना असंभव था। रात तो उसने कतरा कतरा कर काटी, लेकिन सवेरे एक समय अचला को अकेली पाकर कहा, तुम्हें मेरी एक बात का जवाब देना होगा। अचला का मुंह शर्म से लाल उठा। बात क्या थी है उसकी अजानी ना थी। पिछली रात की हरकत की कैफियत देनी होगी। यह ताड़कर उसने मृदु स्वर में पूछा, कौन सी बात? सुरेश, कल मृणाल एकाएक मेरे पैरों की धूली लेकर चली गई और तुम भी रंज होकर मुंह लटका चली। क्या इसलिए कि मैंने उसकी सास के मरने की बात कही थी? इस अप्रत्याशित प्रश्न से एक राह मिल गई। इससे अचला मन ही मन खुश हुई। बोली, यह प्रसंग छेड़ना क्या उचित था? बेचारी के पति नहीं और सास के मरने से उसके अकेलेपन की तो सोच कर देखो। सुरेश बहुत ही खींच कर बोला, मुझसे बड़ी गलती होगी, लेकिन यह तो मृणाल भी समझती है कि वे अब चंद दिनों की मेहमान है, फिर यह वह असहाय क्यों होने लगी? अचला, हम लोगों ने तो यह बात उससे एक बार भी नहीं कही। तुमने ही बल्कि उसे तरह तरह से डराया कि गांव में अकेली रहोगी कैसे। सुरेश ने पछताकर कहा, उसके जाने के पहले क्या हमें भरोसा नहीं देना चाहिए यह कि उसे कोई डर नहीं? यह बात कहते कहते करुणा से उसका गला भराया। अचला उसकी शक्ल देखकर हंसी। पराये दुख से दुखी इस युवक की दया की, दया की हजारों कहानियां उसे पल भर में याद आ गई। बोली, यही नहीं, भरोसा नहीं देना होगा और डर दिखाने की भी जरूरत नहीं। सुरेश ने आवेग से आत्मविस्मृत हो अकस्मात उसके हाथ को कसकर पकड़कर जोरों से झकझोर दिया। कहा, यह तुम्हारे लायक बात हुई? तुमसे यही तो मैं चाहता हूँ अचला। कहते ही उसने अशेष लज्जा से उसका हाथ छोड़कर वह भाग गया। उसका जो आवेग क्षण भर पहले दूसरे की भलाई के स्वच्छंद आनंद में विजयी हुआ था, इस शर्मनाक भाग खड़े होने से पहले ही वह घिनौना और कलुषित सा हो उठा। अचला की नसों का खून बिजली की रफ्तार से दौड़ा और पसीने की बूंदों से कपाल चुचुहा उठा। बदन बार बार सिहर उठा। वह एक कुर्सी खींचकर निर्जीव की तरह बैठ गई। थोड़ी देर में वह भाव तो जाता रहा, पर बीमार पति की खाट पर बैठने के बाद सुबह का सारा समय ना जाने कैसे एक भय में बीतने लगा। जाते जाते भी मृणाल को दो एक दिन की देर हो गई। महिम से विदा मांगने गई तो देखा आज वह करवट बदलकर असमय सो गया। जो विदा मांगने गई थी इस झूठी नींद का निश्चित कारण अनुमान कर बोली, उन्हें अब जगाने की जरूरत नहीं सजली दीदी, ठीक है ना? जवाब में अचला के होठ पर एक बाकी मुस्कान खेल गई। मृणाल मन में समझ गई उसके इस बहाने को एक और भी स्त्री समझ गई है। मनी मन अचला इससे ईर्ष्या करती है। महिम से इस, इसका कोई आभास न पाने के बावजूद मृणाल जानती थी यह निरर्थक द्वेष उसे कांटा सा गड़ा का करता। फिर भी अचला अपनी हीनता से उस बीमार आदमी की पवित्र दुर्बलता का उल्टा मतलब लगाएगी, यह वह नहीं सोच पाई थी।
एक क्षण के लिए उसका जी जल उठा, लेकिन अपने को जब्त करके उसने उसके कान में कहा, तुम तो सब कुछ जानती हो सजली दीदी, मेरी ओर से उनसे क्षमा मांग लेना। कहना चंगे होकर जब गांव लौटेंगे तब जिंदा रही तो भेंट होगी। नीचे केदार बाबू बैठे थे। मृणाल ने जैसे ही उन्हें प्रणाम किया तुरंत उनकी आंखें गीली हो गई। इतने अल्प समय में ही वे औरों की तरह इस विधवा को बहुत स्नेह करने लगे थे। कुर्ते के आस्तीन से आंखें पोंछते हुए बोले, बेटी तुम्हारे मंगल से ही हमने महीम को यम के मुंह से वापस पाया। जब फुर्सत मिले या घूमने की इच्छा हो, इस बूढ़े चाचा को भूलना मत बिटिया। मेरे घर तुम्हारे लिए रात दिन खुला रहेगा। कुछ दूर पर अचला खड़ी थी। मृणाल ने उसे दिखाते हुए मुस्कुराकर कहा, इनके होते यम के बाप की भी क्या मजाल जो सजले दादा को ले जाए। मैंने जिस दिन उन्हें सजली दीदी के जिम्मे कर दिया, मेरा काम उसी दिन चुक गया। केदार बाबू कुछ गंभीर से हो गए, मगर कुछ बोले नहीं। दो प्रौढ़ से कारिंदे और एक नौकरानी मृणाल को उसके घर छोड़ आने को तैयार थे। उन सबको लेकर घोड़ा गाड़ी फाटक से बाहर निकल गई तो केदार बाबू के अंदर के भीतर से एक दीर्घ निश्वास निकला। उन्होंने आहिस्ते से इतना ही कहा, अपूर्व, अनोखी लड़की है। सुरेश का मन भी शायद इसी भाव से भरा हुआ था। उसने और किसी तरफ गौर न करके हामी भरते हुए कहा, मैंने तो कैसा कभी नहीं देखा, ना तो ऐसी मीठी बातें सुनी, ना कभी ऐसा कुशल कामकाज देखा। जो भी काम दीजिए कुशलता से करेगी। देखकर मन में आएगा कि जीवन भर शायद यह यही करती है, मगर गजब है, यह गांव के बाहर कभी कदम भी नहीं रखा इसने। केदार बाबू ने सच मानते हुए भी अचरज के साथ पूछा, अच्छा सुरेश जी, उसे देखकर तो मेरे जी में आता था पूर्व जन्म के संस्कार की जो बात कही है सच ना कही, सच ही कही है, कहकर वह हंसने लगा। पूर्व जन्म के प्रसंग से केदार बाबू कुछ चिंतित से होकर बोले, सो जो भी हो, इसे देखकर मेरी धारणा हुई कि स्त्रियों में यह अनमोल रतन है। इसे आजीवन यूं ही जीवन अमृत बनाए रखना पाप ही नहीं महापाप है। अगर यह मेरे मेरी लड़की होती तो मैं हरगिज ऐसा निश्चिंत नहीं नहीं कर सकता था। तो आप क्या करते? सुरेश ने ताज्जुब से पूछा। मैं मैं फिर से उसकी शादी करता। एक बुढ़े को सौंपकर जिन लोगों ने इस उन्नीस बीस साल की लड़की की इसी उम्र में सन्यासिनी बनाया है, वे उसके हित नहीं कट्टर दुश्मन है, और दुश्मनों के काम को मैं किसी भी हालत में वाजिब नहीं मानता। वे जरा चुप रहकर फिर बोले, जरा उसके स्वामी के ही सलूक को तो देखो। दो दो बीवी के गुजरने के बाद जब पचास साल की उम्र में इस खूसट ने इस लड़की से गठबंधन किया तो अपने मौज मजे के सिवा उसने इसके भविष्य के बारे में जरा भी सोचा? सुरेश को निरुत्तर देखकर वे और भी जोश में आ गए। बोले, मैं विधवा विवाह के बुरे भले का तर्क नहीं करना चाहता, लेकिन इस पर तुम्हारा सारा हिंदू समाज चीख चीख कर मर ही जाए तो भी मैं यह नहीं मानने का कि उस दूध पीती बच्ची के लिए यही विधान श्रेयकर है। उसे ऐसा कुछ भी नहीं जिसे देखकर वह एक भी दिन गुजार सके। सारी जिंदगी कोई खिलवाड़ है कि ब्रह्मचर्य ब्रह्मचर्य का शोर मचाने से सारी दुनिया रातों रात तपोवन हो जाएगी। उस लड़की के कपड़े लत्ते देखकर ही मेरा कलेजा फट जाता था।
सुरेश ने जवाब नहीं दिया, नज़र उठाकर देखा तक नहीं, लेकिन कनखियों से देखा कि अचला अब तक चौखट का सहारा लिए बुत जैसी खड़ी थी। वहां अब वह नहीं है, जाने कब अंदर चली गई। मृणाल के चले जाने के बाद अचला जब जब सुरेश के चेहरे की तरफ ताकती, उसे लगता वह अनमना हो गया और ना जाने कौन सा शोक उसे क्रमशः नीरस किए दे रहा है। दो दिन के बाद एक दिन तीसरे पहर निचले बरामदे के एक और धूप में आराम कुर्सी पर बैठा सुरेश जाने कौन सी किताब पढ़ रहा था। आहट पाकर देखा कि अचला खुद उसके लिए चाय लेकर आ रही है। पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ। हैरत में सुरेश सीधा बैठते हुए बोला, बैरा कहाँ है, खुद लिए चली आ रही हो? अचला ने उसका जवाब नहीं दिया। एक छोटी सी तिपाई पर चाय का प्याला रखते हुए दूसरी कुर्सी खींचकर आप बैठ गई। उसके इस बिल्कुल नए आचरण से दूसरा सवाल करने का साहस सुरेश को ना हुआ। उसने चुपचाप चाय का प्याला हाथ में उठा लिया। कुछ देर चुप बैठी रहने पर अचला ने कहा, अच्छा सुरेश बाबू, विधवा विवाह को आप किसी हालत में अच्छा नहीं समझते? सुरेश ने कहा, समझता हूँ, इसलिए मेरा कुछ संस्कार अभी तक उस हद तक पहुंचा नहीं है। अपने को सोचने का और ज़्यादा मौका न देकर अचला बोली, फिर तो मृणाल जैसी लड़की से विवाह करने में आपको रत्ती भर भी ऐतराज न होना चाहिए। इसका मतलब? सुरेश ने कहा। अचला की शक्ल या कंठ स्वर में उत्तेजना के आसार नहीं दिखाई दिए। बड़े सहज ढंग से बोली, आपके आगे मैं असंख्य ऋणों से ऋणी हूँ। इसके सिवा मैं आपका भला चाहने वाली हूँ। आपको मैं सुखी सहज संसारिक और स्वाभाविक देखना चाहती हूँ। एक दिन आप विवाह करने को तैयार थे और आज मेरा एकांत अनुरोध है, स्वीकार कीजिए। जैसे कंठस्थ हो, एक ही सांस में इतनी इतनी बोल बातें बोलकर अचला हांफने लगी। बड़ी देर तक सुरेश पत्थर की मूर्ति सा स्थिर बैठा रहा और आखिर बोला, इससे क्या तुम सच खुश होगी? अचला, हाँ। वह राजी होगी, मैं समझती हूँ। सुरेश जरा फीके हंसकर बोला, लेकिन मैं ऐसा नहीं समझता। तुमने किताब में पढ़ा है, सहमरण में कोई कोई सती पति के साथ हंसते हंसते जल मरती थी। मृणाल उसी कोटि की औरत है। मुंह की बात पर उसे राजी करना तो बहुत दूर की बात है। एक एक करके उसके हाथ पांव काटते जाओ, फिर भी दोबारा ब्याह करने के लिए उसे राजी नहीं कराया जा सकता। इस असंभव को संभव करने की चेष्टा में नाहा कि उसके सामने मेरी मिट्टी पलीद मत करो अचला। उसने मुझे दादा कहा है, इस सामान को मैं सुरक्षित रखना चाहता हूँ। और देखते ही देखते अचला का चेहरा गुस्से से काला पड़ गया। सुरेश का कहना समाप्त होती सख्त होकर बोल उठी, संसार में अकेली मृणाल ही सती नहीं है सुरेश बाबू, ऐसी भी सतियां हैं जिन्होंने मन में भी किसी को पति रूप में चुन लिया हो तो लाखों प्रलोभनों से भी उसे डिगाया नहीं जा सकता, और जिनका जिक्र छापे की किताबों में ना मिले तो भी इसे सच जाने। और इतना कहकर हैरान से रहे हक्के बक्के से सुरेश की तरफ नजर तक ना उठाकर वह गर्विता नारी दृढ़ कदम बढ़ाती हुई बाहर चली गई। किसी की अकपट प्रशंसा में किसी और के लिए कितना कठोर आघात और अपमान छिपा रह सकता है। वक्ता और श्रोता दोनों में से कोई शायद थोड़ी देर पहले तक भी इसे नहीं जानता था। हाथ का प्याला हाथ ही में लिए सुरेश बेबस सा बैठा रहा और अचला अपने कमरे में जाकर तकिए में मुंह छिपा रुलाई के बेरोक वेग को रोकने लगी। बगल में ही महिम का कमरा था, कहीं उसके कानों में आवाज ना पहुंचे। अंतर्यामी के सिवा वास्तव में इस रुलाई का इतिहास कोई दूसरा व्यक्ति नहीं जान सका। लेकिन इस गहन दुख से उसे नया तथ्य मिला। नारी जीवन में यह सतीत्व कितनी मूल्यवान वस्तु है, इतने दिनों के बाद बाद आज ही मानो पहले पहल उसकी आंखों के सामने प्रकट हुआ। इस रोज सुरेश से उसके संस्पर्श पर पिता की संदेहालु दृष्टि से वह बेहद दुखी और नाराज हुई थी। समझा था कि यह उस पर जुल्म है, पर आज जब अचानक उसी धर्महीन पराई स्त्री पर निगाह रखने वाले सुरेश को ही सतीत्व के चरणों पर सिर नवाकर इस तरह प्रणाम करते देखा तो उसे यह समझना बाकी न रहा कि उसका असली स्थान क्या है। एक चीज और, उसने आज यह भी अनुभव किया कि स्पष्ट कहने की ताकत क्या होती है। वह शिक्षित थी, मन में स्वामी के लिए निष्ठा ही सतीत्व है, यह बात अविदित ना थी। यह वह अच्छी तरह जानती थी कि अकेला मन या अकेला तन कोई भी पूर्ण नहीं। फिर भी मन जब उसका डांवाडोल हुआ, जबान से यह कहने में उसे हिचक नहीं हुई कि पति को वह प्यार नहीं करती, तब भी उसे अपने आप को छोटा नहीं लगा। पर आज जब सुरेश की जबान से निकली हुई बात ने अजानते ही उसके नाम से असली शब्द को जोड़ देना चाहा तो उसकी समस्त अंतरात्मा एक हृदय वेधी भेदी वेदना के आर्द्र स्वर में चीख कर रो पड़ी। इसका यह मतलब नहीं कि इससे मृणाल पर उसकी श्रद्धा बढ़ गई हो। उसके संबंध में आज उसे जो चेतना मिली उसे वह जिंदगी में कभी नहीं भूलेगी। मन ही मन वह बार बार यही प्रतिज्ञा करने लगी। बाहर पिता की छड़ी की ठकठक और पीछे से सुरेश के पैरों की आहट उसने सुनी। समझ गई कि वे लोग महिम के पास जा रहे हैं। जरा ही देर में पिता की पुकार पर उसने आंचल से भली तरह आंख पहुंचकर किवाड़ खोला और उस कमरे में पहुंची। उसकी सूरत देखकर केदार बाबू ने पूछा, क्यों, बात क्या है? अरे दो ही बजे शोरबा देना था, चार बज रहे हैं। अरे यह शक्ल ऐसी क्यों है, क्या सो रही थी? अचला जवाब न देकर जल्दी से चली गई। जब से मरीज को शोरबा देने के को कहा गया था, यह काम मृणाल ही करती थी। नौकर चूल्हे पर चढ़ा देता था, वह समय पर अंदाज से उतार लिया करती थी। उसके जाने के बाद यह बार अचला पर आ पड़ा था। आज उसे इसकी याद ही नहीं रही। दौड़ी दौड़ी गई, देखा आग कब की ठंडी हो गई और शोरबा जलकर सूख गया है। बड़ी देर तक सन्न सी खड़ी होकर जब वह लौटी तो यह सुनकर केदार बाबू ने अचला से कुछ नहीं कहा। सुरेश ने से कड़े शब्दों में बोले, मैंने तो तुमसे तभी कहा था सुरेश कि अभी एक अच्छी नर्स ना रखोगे तो महिम को बचा नहीं पाओगे। मेरी लड़की को क्या तुम मुझसे ज़्यादा जानते हो?
सुरेश चुप बैठा रहा, लेकिन यह किसी ने नहीं देखा कि महिम अब तक स्त्री के शर्म से फीके पड़े चेहरे की ओर देख रहा था। वह धीरे धीरे बोला, सुरेश नर्स के हाथों से मुझे दवा तक ना रुचेगी, लेकिन मदद के लिए इन्हें कोई आदमी दो। कल परसों दो दो रात इन्हें रात रात भर जागना पड़ा है। दिन के वक्त थोड़ा सा आराम न करने पर तो कल पुर्जे के आदमी से भी काम नहीं ले सकते। बात अक्षर से सत्य ना हो तो पर झूठ ना थी। सुरेश खुश हो गया, लेकिन केदार बाबू अपनी रूखी बात पर लज्जित हो कुछ कहने ही जा रहे थे कि अचला कमरे से बाहर चली गई। रात में बहुत बार उसके जी में आया कि बीमार पति से रो रो कर अपने अनेक अपराधों के लिए क्षमा मांगकर पूछे कि उसकी जैसी पापनी को फजीहत से बचाने की उन्हें क्या पड़ी थी, लेकिन चरम लज्जा से यह सवाल किसी भी प्रकार से उसके मुंह से ना निकला। सुरेश का एक काम था, वह रोज काफी रात को महिम के कमरे में जाकर सारी जरूरी चीज़ों का इंतजाम करके तब सोने जाता था। मृणाल जब थी तब वह लगभग रात भर आता जाता रहता था और ज़रूरत भी थी, लेकिन इधर कई दिन से देखा गया सहज ही वह कमरे में नहीं जाता। ज़रूरत होती तो वह दाई को भेजकर खोज लेता। केवल सांस से पहले एक बार जरा देर के लिए खुद आकर पूछताछ करता। उसके इस रवैये ने सबसे पहले अचला का ही ध्यान खींचा था, लेकिन इस पर कुछ कहना उसके लिए संभव नहीं था, इसलिए वह चुप ही रही। पर जिस दिन महिम ने खुद ही इसका जिक्र किया तब उसे कहना पड़ा कि आजकल वह ज़्यादातर घर में नहीं रहते, इसकी वजह भी वह नहीं जानती। महिम ने चुपचाप सुना, अपनी कोई राय न दी। दूसरे दिन सवेरे अचला नीचे उतर रही थी और सुरेश भी किसी काम से ऊपर जा रहा था। अचला को देखते ही वह दूसरी तरफ हट गया। उसे संदेह न रहा कि सुरेश उसी से कतराता चलता है। और एक दिन हृदय से उसने जिसकी कामना की थी, सुरेश की हरकत से उसका वही हृदय व्यथा से पीड़ित हो उठा। अचला के सभी कामकाज उठने बैठने तक में मन के एकांत कोने में जो बात हर पल सुलगती रही वह यह कि सुरेश के मन में कोई बहुत बड़ा परिवर्तन काम कर रहा है जिससे उसका कोई ताल्लुक नहीं। जो उद्याम प्रेम कभी उसमें पैदा होकर बड़ा वैमानो टूटे फूटे घर सा उसे छोड़कर कहीं चला गया। वह अपने आप को हजारों तरह से झिड़कने, धिक्कारने, हजारों बार कटुक्ति करने लगी, लेकिन विदाई की वेदना को वह हरगिज मन से दूर न हटा सकी। यहाँ तक कि बीच बीच में भयानक डर से उसके सर्वांग के रोए खड़ा करते हुए यह संदेह उसके मन में झांक झांक कर उठने लगा कि अपने अनजाने उसने कभी सुरेश को चुपचाप प्यार किया है या नहीं। इस बार इस आशंका को वह असंगत, अमूल्य कहकर टालने लगी, अपने आप पर व्यंग करके कहने लगी, इस असंभव के संभव होने से पहले वह डूब मरेगी तो भी यह बात छाया सी उसके पीछे ही लगी रही। घूमते फिरते वह इसे अपनी आंखों से देखने लगी और शायद इसलिए इस विभीषिका से पिंड छुड़ाने की नीयत से नहाने खाने भर के समय को छोड़कर रात दिन में थोड़ा भी समय पति से अलग रहने का साहस न कर सकी।
बगल का जो कमरा उसके लिए था, इन कई दिनों में उसमें जाने की भी उसकी इच्छा नहीं हुई। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए। महिम लगभग स्वस्थ हो गया। आब हवा बदलने के लिए जल्द ही जबलपुर जाने की बात चल रही थी। उस दिन अचला नीचे बैठकर स्टॉप पर पति के लिए दूध गर्म कर रही थी। दूध बार बार उफन रहा था। उसे किसी तरफ ताकने की फुर्सत ना थी। यह नहीं जान सकी कि महिम अब तक उसी की ओर देख रहा है। अचानक पति की लंबी सांस की आवाज़ सुनकर उसने सिर उठाकर एक बार देख भर लिया, फिर अपने काम में लग गई। महिम कभी भी ज़्यादा नहीं बोलता, मगर एकाएक निश्वास फेंक कर बोल उठा, सच अचला, बहुत बड़े दुख के बिना कभी कोई बड़ी चीज़ नहीं पाई जा सकती। मेरा घर भी फिर बनेगा और यह बीमारी भी जाती रहेगी, लेकिन इससे भी जो अनमोल चीज़ मैंने पाई है वह तुम हो। आज मुझे लगता है तुम्हारे बिना तो मेरा एक क्षण भी नहीं कटेगा। अचला चुपचाप कटोरे के गर्म दूध को ठंडा करती रही, बोली नहीं। कुछ रुककर फिर महिम ने कहा, मृणाल, सुरेश, इन लोगों ने भी कुछ कम सेवा नहीं की मेरी, लेकिन ना जाने क्यों जब भी मुझ, मुझे होश आता मैं घुटन महसूस करता। बार बार जी में आता, इन्हें इतनी तकलीफ, इतनी असुविधा हो रही है, इनके इस एहसान का बदला जीवन में कैसे चुकाऊंगा। लेकिन ईश्वर के हाथों का बंधा यह ऐसा संबंध है कि तुम्हारे बारे में यह फिक्र ही नहीं होती थी कि यह ऋण कभी मुझे चुकाना ही पड़ेगा। मुझे बचाना मानो तुम्हारी ही गर्ज है, कहकर महिम जरा हंसा। अचला गर्दन झुकाए दूध को चलाती रही, पर कुछ बोली नहीं। महिम ने कहा, और कितना ठंडा करोगी, लाओ। अचला ने तो कुछ कहा नहीं, नजर झुकाए उसी तरह बैठी रही। पहले तो महिम को हैरानी हुई, लेकिन वह तुरंत समझ गया कि मुझसे अपने आंसू छिपाने के लिए वह उस तरह सर झुकाए बैठी है। सुरेश क्यों नहीं आता, इसका वास्तविक कारण ना समझते हुए भी महिम ने कुछ अनुमान नहीं किया था। ऐसी बात नहीं, इसके लिए उसके मन में शोभ मिली हुई एक खुशी ही थी, क्योंकि अचला सतर्क हो गई है। अकेले में अचानक भेंट हो सकती है, इस खतरे से वह सहजी कमरे से बाहर नहीं निकलती। महिम ने यह अनुभव किया, इसलिए आज उसका मन बसंत में की हवा में उड़ता रहा। उसकी खाट के करीब ही एक चौकी पड़ी थी। उस दिन काफ़ी रात तक अचला उसी पर बैठी कोई किताब पढ़ रही थी और बाद में थककर बाकी रात वहीं सोई रही। सवेरे महिम के जगाने पर वह हड़बड़ाकर उठ बैठी। खिड़की खोलकर देखा बेला हो गई है। महिम किसी काम के लिए उसे कहते कहते रुक गया और सिर से पांव तक स्त्री को बार बार गौर करके अचरज से पूछा, अरे तुम्हारी अपनी चादर क्या हो गई? उससे भी ज़्यादा हैरत में आकर अचला ने देखा, अभी अभी जगने के बाद तो चादर वह लपेट कर आई है, यह सुरेश की है। पति के इस सवाल ने मानो उसे कोड़ा लगाया। आज लाज और दुख से सारा चेहरा बदरंग हो गया, मगर यह हुआ कैसे यह सोच ही ना पाई। याद आया रात जब वे सो गए थे तो वह अपनी चादर चपोत कर उनके पैरों पर रखकर खुद आंचल ओढ़े ही पढ़ने बैठ गई थी। इतना ही सिर्फ याद आया और नींद में उसे सर्दी सी लगी थी और अब जागकर यही देख रही है।
स्त्री के शर्माए चेहरे को देखकर महिम ने स्नेह से और कौतुकपूर्ण हंसी हंसा, बोला, इसमें इतनी शर्माने की क्या बात है अचला, हो सकता है नौकर ने ही उल्टा पुल्टा कर दिया हो, तुम्हारी चादर वहाँ और उसकी यहाँ रख दी हो, या सुरेश खुद ही कल शाम को यहाँ छोड़ गया हो तो तुमने बदन पर रख ली। बैरे से कह दो बदल देगा। कहती हूँ, कहकर अचला चादर लिए बाहर आई तो अपने कमरे में विमूढ़ सी बैठ गई। कुछ समझना बाकी न रहा। काफ़ी रात बीतने पर सुरेश चुपचाप कमरे में आया होगा और उसे निद्रित देख स्नेह जतन से अपनी चादर उड़ाकर चला गया होगा और इस बात में उसे जरा भी संदेह न रहा। आंखें मूंद कर उसकी वह झुकी प्यार भरी निगाह स्पष्ट देख पाई और उसके रोंगटे खड़े हो गए। उसे ऐसा लगा कि सुरेश उसी को देखने और अच्छी तरह से देखने के लिए आया होगा। शायद रोज ही आता है, किसी को मालूम ही नहीं हो सकता। इस कदाचरण से उसकी लज्जा की सीमा न रही। इसे कुत्सित, निंदनीय, असभ्य कहकर वह हजार तरह से लथेड़ने लगी। मेहमान के प्रति मकान मालिक का चोरी चोरी कर्म और अपने जीवन में कभी क्षमा न करने की बार बार प्रतिज्ञा की। फिर भी उसका मन इस अभियोग के लिए खुलकर स्वीकार नहीं कर रहा है, यह भी उसने समझा। लेकिन साथ ही उसके आगे यह भी स्पष्ट हो गया कि आज तक क्या और कहाँ चुभता रहा उसे। केदार बाबू के कोई बचपन के साथी जबलपुर में रहते थे। उनके यहाँ से जवाब आया, जलवायु और कुदरती नज़ारों के लिए जगह बहुत अच्छी है, मेरा घर भी काफ़ी बड़ा है, महिम आए तो बड़े मज़े में यहीं रह सकता है। एक दिन सवेरे केदार बाबू ने आकर यह सूचना दी, माघ महीना समाप्त होने को आया है, राह की थोड़ी बहुत तकलीफ अब झेलने लायक भी हो गए हो तो अब देर काहे की, चल ही लेना चाहिए। जवानी में एक बार वे जबलपुर गए थे, उसकी स्मृतियां मन में थी। उन्हीं को बड़े उमंग के साथ वर्णन करते हुए बोले, जगदीश की स्त्री अभी जीवित है, वे माँ के समान महिम की सेवा जतन करेंगी। इसी बहाने मेरा भी फिर एक बार जबलपुर जाना हो जाएगा। महिम चुपचाप सब सुनता रहा, पर कोई उत्साह नहीं दिखाया। उसकी यह उदासी सिर्फ अचला नहीं देखी। पिता जब वहां से चले गए उसने धीमे से पूछा, क्यों, जबलपुर तो अच्छी जगह है, नहीं जाना चाहते? महिम, तुम लोग मुझे इतना तंदुरुस्त और सबल समझ रही हो, हकीकत में उतना मैं अभी नहीं हुआ और होऊंगा या नहीं इसकी भी आशा नहीं करता। अचला, इसलिए तो डॉक्टर ने जलवायु परिवर्तन करने की सलाह दी है, घूम आएंगे, घुमाओ सब ठीक हो जाएगा। महिम ने धीरे धीरे गर्दन हिलाई और जरा देर चुप रहा। बोला, पता नहीं, लेकिन ऐसी हालत में अपने या किसी के भरोसे मुझे स्वर्ग जाने पर भी भरोसा नहीं होता। अंदर से मैं बहुत अस्वस्थ, बहुत कमजोर हूँ अचला, तुम पास ना रहो तो शायद ज़्यादा दिन जिंदा ना बचूंगा। कहते कहते उसका कंठस्वर सजल हो गया। वह जबान खोलकर कभी कुछ मांगता नहीं, कभी कोई कमी और दुख जाहिर नहीं करता। उसी के मुंह से कि इस व्याकुल याचना ने मानो शूल चुभोकर अचला के हृदय में अब तक के सारे रूंधे स्नेह, करुणा और माधुर्य का मुंह खोल दिया। वह अपने आप को संभाल ना सकी और कहीं बड़ी देर तक अचरज और दुख से खुले दरवाजे की तरफ देखता रहा और वह धीरे धीरे लेट गया। फिर जब दोनों की भेंट हुई तो स्वामी स्त्री में से किसी ने इसके बारे में कोई बात ना की। दूसरे दिन वह हाथ में तार ले आई, मुस्कुराकर बोली, जगदीश बाबू ने तार का जवाब दिया है। उन्होंने अपने मकान के पास ही हम लोगों के लिए एक छोटा सा मकान ठीक कर दिया है। महिम ठीक से ना समझ सकने पर बोला, इसका मतलब? अचला, वे पिताजी के मित्र हैं, इस नाते उन्होंने आपको जगह दी, माना, मगर दो दो आदमी तो उनके कंधे पर जाकर नहीं लद सकते। इसलिए मैंने कल ही पिताजी को लिख भेजा था कि एक दूसरा मकान ठीक करने के लिए उन्हें तार दे दे। उसी का जवाब है। यह कहकर उसने पीला सा लिफाफा पति के बिछावन पर फेंक दिया। महिम ने उसे उठाकर शुरू से अंत तक पढ़कर सिर्फ अच्छा कहा। वह समझ गया कि अचला स्वेच्छा के साथ जाना चाहती है, लेकिन कल वाले आचरण को याद करके आज भी उसके लिए ऐसा ही दुर्बोध, वैसा ही दुर्जय है। किसी तरह की चंचलता दिखाने की उसे इच्छा न हुई। किंतु अचला की ओर से सफर की पूरी तैयारी होने लगी। उस दिन दोपहर को इस कमरे में आकर वह अपना सामान ठीक कर रही थी। केदार बाबू दरवाजे के पास कुछ देर खड़े खड़े देखते रहकर बोले, तुम ना जाओ तो कोई हर्ज है बेटी? क्यों पिताजी? सेहत और इलाज के लिहाज से उसका साथ रहना ठीक नहीं है। पिता होकर बेटी से यह कहने में उन्हें शर्म नहीं आई, इसलिए महिम की मौजूदा आर्थिक स्थिति का इशारा करते हुए बोले, कौन ज़्यादा दिन की बात है, फिर जगदीश के यहाँ उसे कोई तकलीफ भी नहीं होगी, कुछ दिनों के लिए नहा की ज़्यादा खर्च करके। असली बात अचला ने नहीं समझी। उसने पिता की ओर नज़र उठाकर कहा, शायद उन्होंने कहा है। नहीं नहीं, महिम ने कुछ नहीं कहा, मैं ही ऐसा सोच रहा हूँ। तो तुम कुछ ना सोचो, मैं सब ठीक कर लूँगी, कहकर वह अपने काम में लग गई। दूसरे ही दिन अपने दो जेवर बेचकर उसने नगद रुपए मंगवा कर रखे। फागुन के मध्य जाने का विचार था, पर सुरेश की फूफी ने पंडित से पतरा दिखवाकर पहले ही हफ्ते में यात्रा का दिन तय करवा दिया। सब सबको वही राय माननी पड़ी। जाने के दो दिन पहले से ही अचला का मन हवा में तैरता फिरने लगा। कलकत्ता से बाहर कुछ दिनों के लिए ससुराल में रहने के सिवा वह कभी बाहर नहीं गई थी। पश्चिम की तो उसने कभी शक्ल भी नहीं देखी। वहाँ जितने स्मारक हैं, वन, जंगल, पहाड़, पर्वत, नदी, जलप्रपात, कितना कुछ है, जिनके बारे में लोगों की जबानी सुनने के सिवा आंखों से देखने की कल्पना भी उसके मन में नहीं आई। वही सारे आश्चर्य जब अपने आंखों से देखने जा रही है। इसके सिवा वहाँ उसके पति को सेहत मिलेगी। वहाँ अकेली वह पति की घरनी गृहिणी सभी कामों में हाथ बटाने वाली रहेगी। स्वास्थ्य के लिए वहाँ की आबहवा अच्छी है। जीवन यात्रा का पथ सहज सुगम है। ये अच्छे हो गए तो वहीं कहीं अपनी दुनिया बसाएगी और निकट भविष्य में जो अपरिचित अतिथि एक एक करके आकर उसकी गृहस्थी घर गृहस्थी को परिपूर्ण कर देंगे, उनके कोमल मुखड़े निहायत परिचित से ही मानो उसकी निगाहों के सामने नाचने लगे। सुख के ऐसे जाने कितने सपने उसके दिमाग में रात दिन चक्कर काटने लगे। पति उसे छोड़कर अकेले अब स्वर्ग जाने पर भी भरोसा नहीं करते। इस बात ने तो उसकी सारी चिंता को मधुमय कर दिया। अब उसे किसी के लिए ना तो शिकवा रहा ना शिकायत। हृदय की सारी ग्लानि धुल गई और मन गंगा जल सा निर्मल पवित्र हो गया। और उसे इस बात की बड़ी इच्छा होने लगी कि जाने से पहले एक बार मृणाल से भेंट हो जाए, उसे अपनी छाती से लगाकर जाने अनजाने अपने सभी अपराधों के लिए क्षमा मांग ले। आज सुरेश के लिए भी उसका मन रोने लगा। परम बंधु होने के बाद भी आज लाज और संकोच से उन लोगों के सामने नहीं आ रहा। उसकी बदनसीबी कि इस वेदना का उसने आज अनुभव किया और कभी नहीं किया था। उसे भी हृदय से क्षमा मांगनी है, लेकिन खोज करने पर पता चला वे कल से ही घर पर नहीं है। जाने के दिन सुबह से ही बदली घिराई, बूंदाबांदी शुरू हो गई, सामान बांधे जा चुके थे, कुछ कुछ स्टेशन भी भेज दिए गए थे, टिकट तक कटा लिया गया था। अचला के लिए भी दूसरे दर्जे का टिकट लेने की बात चली थी, लेकिन उसने ऐतराज किया, कहा रुपया फूकने का ही शौक हो तो कटाओ, मैं स्वस्थ हूँ, सबल हूँ, और कितने बड़े बड़े घर की स्त्रियां ड्योढ़े दर्जे के जनाना डिब्बे में सफ़र करती हैं, मैं नहीं कर सकती, ड्योढ़े से ऊपर मैं हरगिज़ नहीं जाऊंगी। और आखिर वैसा ही किया गया। पूरे दो दिन सुरेश के दर्शन नहीं हुए, लेकिन आज दिन अच्छा न था, चाहे इसलिए या और किसी कारण से वह अपने पढ़ने वाले कमरे में ही था। इस उस आनंद विहीन कमरे में अचला ने वसंत के एक झोंके सा प्रवेश किया। उसकी आवाज़ में खुशी झलक पड़ रही थी। बोली, इस जन्म में अब हम लोगों को आपकी शक्ल ना दिखेगी, अपराध किया है क्या, कहिए तो। सुरेश चिट्ठी लिख रहा था। नज़र उठाकर उसने देखा, अपना घर जल जाने के बाद उसके आसपास पौधों की जो सूरत अचला देख आई थी, सुरेश के इस चेहरे ने उसकी ऐसी याद दिला दी, वह मनी मन सिहर उठी। बसंत की हवा निकल गई, वह भूल गई क्या कहने आई थी। पास जाकर उद्विग्न होकर पूछा, तबीयत खराब है सुरेश बाबू, मुझसे नहीं कहा? सुरेश ने क्षण भर को ही नजर उठाई थी, तुरंत झुकाकर बोला, नहीं तबीयत मेरी खराब नहीं है, मैं ठीक हूँ। उसके बाद किताब के पन्ने पलटता हुआ बोला, आज ही तो जा रही हो, सब ठीक हो गया, ना जाने कब कब भेंट होगी। लेकिन दो एक मिनट तक दूसरी तरफ से कोई जवाब ना पाकर अचरज से उसने सिर उठाकर ताका। अचला की दोनों आंखें लबालब भर गई थी। आंख मिलते ही आंसू की बड़ी बड़ी बूंदें टपाटप चू पड़ी। सुरेश की नसों में गर्म खून खौल उठा, लेकिन आज सारी शक्ति लगाकर उसने अपने को जब्त करके सिर झुका लिया। आंचल से आंसू पहुंचकर अचला ने गाढ़े स्वर में कहा, तुम्हारी तबीयत हरगिज अच्छी नहीं, तुम भी हम लोगों के साथ चलो। सुरेश ने सिर हिलाकर कहा, नहीं। नहीं क्यों? तुम्हारे लिए? बात पूरी ना हो सकी। बाहर से बैरी ने आवाज दी, बाबूजी चाय, और पर्दा हटाकर वह अंदर आया। साथ ही साथ मुंह फेर कर अचला बाहर चली गई। घंटे भर बाद जब वह कमरे में गई तो महिम ने पूछा, सुरेश दो दिनों से कहाँ है जानती हो? फूफी ने भी कुछ नहीं बताया, आज भी नहीं भेंट होगी? आज भी तो कमरे में ही है। महिम, नहीं नहीं, अभी नौकरानी कह गई आज सवेरे ही निकल गए। अचला चुप रही। थोड़ी ही देर पहले उससे भेंट हुई है, बीमार है, बचपन की तरह इस बार भी उसने तुम्हारी जान बचाई है, केवल इसी एहसान से उसको एक बार बुलाना तुम्हारे लिए उचित है। उससे अब खतरा नहीं, शर्म से भरी हुई शंका की निगाह से देखकर उसे मत लजाओ। उसके मन की बातों में से एक की आवाज़ जीभ से बाहर नहीं निकली। वह पति की ओर ठीक से ताक भी ना सकी, चुपचाप किसी काम में लग गई।
धीरे धीरे स्टेशन जाने का समय करीब आ गया। नीचे केदार बाबू की चीख पुकार सुनाई पड़ी। फूफी भरा घट लिए व्यस्त हो गई। नौकरों ने गाड़ी पर सारा सामान लाद दिया, लेकिन जो मकान मालिक थे उन्हीं का कोई पता नहीं था। फिर भी इस पर खुलकर आलोचना करने की किसी की हिम्मत न हुई। अंदर अंदर मामला कुछ ऐसा था कि मानो सबको कुंठित कर दिया था। अकेले में पाकर बेटी के माथे पर रखकर केदार बाबू ने स्नेह भरे स्वर में कहा, सती हो बिटिया, मासी हो, बुढ़ापे के कारण बहुत बुरा भला कहा है, नाराज मत होना। कहकर वे झटपट वहां से खिसक गए। गाड़ी गाड़ी पर सवार होकर अकेले में महिम ने दुखी होकर अचला से कहा, आखिर उसने हमसे भेंट नहीं की? उससे एक बात कहने के लिए मैं दो दिनों तक उसकी प्रतीक्षा करता रहा। पिता की बात से उस समय अचला की आंखों में आंसू भरे थे। उसने केवल गर्दन हिलाकर कहा, नहीं। ओट में फूफी खड़ी थी। भक्ति से उन्हें प्रणाम करके अचला ने उनके चरणों की धूल ली तो गदगद होकर असंख्य आशीर्वाद देती हुई बोल उठी, तुम्हारा सुहाग अक्षय हो बिटिया, पति की को निरोग करके जल्द लौट आओ, ईश्वर से यही प्रार्थना है। मेरे लिए यही सबसे बड़ा आशीर्वाद है फूफी। आंखें पहुंचती हुई गाड़ी पर सवार हो गई। बात केदार बाबू के कानों में गई। अक्षम्य लज्जा से मानो वे मर से गए। हावड़ा से गाड़ी छूटने में दस मिनट की ही देर थी। बाहर बादलों से भरा आसमान, बूंदाबांदी का विराम नहीं। लोगों के चलने से सारा प्लेटफॉर्म कीचड़ से भर गया था। लोग गटरी मोटरी लिए किसी तरह संभल संभल कर जगह ढूंढते फिर रहे थे। ऐसे में अचला ने देखा हाथ में एक बड़ा सा सूटकेस लिए सुरेश आ रहा है। अचरज और दुश्चिंता से केदार बाबू का चेहरा स्याह हो उठा। उसके पास आते ही ना आते वे चीख उठे, अरे माजरा क्या है सुरेश, तुम कहाँ चले? जवाब सुरेश ने अचला को दिया। उसी की ओर देखकर सूखी हंसी हंसते हुए कहा, ना, मैंने देखा तुम्हारा उपदेश आमंत्रण किसी की उपेक्षा नहीं की जा सकती। आज सवेरे आंख में उंगली गड़ाकर तुमने ना बता दिया होता तो मैं समझ ही नहीं पाता कि सेहत मेरी भी कितनी खराब हो गई है। चलो कुछ दिन तुम्हारा ही मेहमान होकर रहूं, देखो ठीक हो सकता हूँ कि नहीं। सच कह रहा हूँ ना? ठीक तो है, ठीक तो है। इसके अलावा नई जगह में हमें काफ़ी मदद भी मिल जाएगी। कहकर महिम ने अचला की ओर देखा। उसकी उस मौन और दुखी निगाह ने मानो शोर करके सबको सुनाते हुए अचला से कहा, मुझसे क्यों नहीं कहा, जिसकी सेहत के लिए इतनी उत्कंठा भोगती रही? आज सुबह तक तुम दोनों ने जिस बात की चर्चा की उसकी तनिक भी खबर मुझे क्यों नहीं होने दी? इसे छिपाने की क्या जरूरत थी अचला? लेकिन अचला उधर को मुंह फेरे रही और सुरेश को कुछ समय तक विमूढ़ सा रहकर अचानक अंदर की उत्तेजना को बाहर ढकेल कर नहा के परेशान सा बोल उठा, लेकिन अब समय तो नहीं है, चलो गाड़ी पर ही बातें होंगी, चलिए केदार बाबू। कहकर केवल सामने की ओर ही नजर किए माने सबको मानो ठेलता ही चल ले चला।
बड़ी देर तक तो केदार बाबू भी कुछ नहीं बोले। महिम को उसकी जगह पर बैठाकर अचला को उन्होंने औरतों के डब्बे में चढ़ा दिया। केवल उस समय जब गाड़ी छूटने लगी और झुककर उन्हें प्रणाम करके सुरेश महिम की बगल में जा बैठा तो उन्होंने कहा, तुम साथ हो तो आशा है रास्ते में कोई तकलीफ ना होगी। औरत वाला डिब्बा जरा दूर है, बीच बीच में जरा खोज खबर लेते रहना सुरेश, मैं बेताब रहूँगा, कहकर उन्होंने आंसू रोकते हुए प्रस्थान किया। उनका वह उदास चेहरा, स्नेह गीला स्वर बड़ी देर तक दोनों मित्रों के कानों में गूंजता रहा। गाड़ी छूटी और सर्दी लगने के डर से महिम झट कंबल लपेट कर लेट गया, लेकिन सुरेश वहीं उसी तरह बैठा रहा। वहां उसकी शक्ल की तरफ गौर करने वाला कोई नहीं था। अगर होता तो देखकर कह सकता था कि आज उन दो आंखों की निगाह हरगिज स्वाभाविक ना थी। भीतर बहुत बड़ी कोई ज्वालामुखी ना रहने से किसी की आंख से ऐसी तीखी रोशनी छिटक भी नहीं सकती। पैसेंजर गाड़ी हर स्टेशन पर रुकती रुकती धीमी धीमी चाल से बढ़ने लगी। बाहर बारिश होती रही और किसी बड़े स्टेशन पर गाड़ी रुकने को हुई तो चद्दर में लिपटा मुंह बाहर निकालकर महिम ने कहा, भीड़ तो थी नहीं, थोड़ा सो ही क्यों नहीं लिया सुरेश? ऐसी सुविधा तो हर वक्त नहीं मिल सकती। सुरेश ने चौंक कर कहा, हाँ सो रहा हूँ। उसका यह चौंकना ऐसा बेतुका और लगा कि महिम आश्चर्य से अवाक हो गया, मानो वह उससे छिपाकर कोई गुनाह कर रहा था। पकड़े जाने के खौफ से वह डर गया। इस आशंका को महिम देर तक मन में निकाल नहीं सका। गाड़ी रुक गई। अपनी स्थिति समझकर हंसी के आभास से मुखड़े को कुछ सरस बनाकर सुरेश ने कहा, मैंने सोचा था कि तुम सो रहे हो, सो चौंक उठा। महिम ने केवल हाँ किया। बिना जरूरत की वह सफाई उसे अच्छी नहीं लगी। सुरेश बोला, खांसने में झपट कर दिखाता हूँ। और सुरेश दरवाज़ा खुलकर बाहर निकल गया। औरतों वाले डिब्बे के पास जाकर देखा, अचला को एक हम उम्र साथी मिल गई। वह उसी के साथ गपशप कर रही है। उसी लड़की ने पहले सुरेश को देखा और अचला को छूकर इशारा करके मुंह फेर कर बैठ गई। अचला ने पलट कर देखा। सुरेश ने पूछा, कुछ चाहिए या नहीं? अचला ने सिर हिलाकर नहीं कहा। तुम्हें पानी में नहीं भीगना है, जाओ, कहकर वह खिड़की के पास आ गई। धीमे से कहा, मेरी फिक्र की जरूरत नहीं, जिनकी फिक्र है उनका जरा ख्याल रखना। सुरेश ने कहा, उसका ख्याल, लेकिन तुम्हें खाने को कुछ पानी वानी? अचला ने मुस्कुराकर कहा, नहीं नहीं, कुछ भी नहीं चाहिए। तुम भीग भीग कर बीमार पड़ना चाहते हो क्या? सुरेश ने एक नज़र अचला को देखा और निगाह नीची कर ली। कहा, चाहता तो जमाने से हूँ, मगर अभागे के पास बीमारी भी तो फटकना नहीं चाहती। सुनकर अचला की कनपटी तक शर्म से लाल हो उठी, लेकिन नज़र उठाते ही सुरेश कहीं देख ना ले, इस आशंका से उसने किसी कदर इसे परिहास को शक्ल देने की कोशिश करते हुए हंसकर कहा, अच्छा तुम चलो तो सही, वह काम कराऊंगी तुमसे कि, लेकिन बात को पूरी नहीं कर सकी। उसकी छिपी लज्जा ने इस बनावटी परिहास के बाहरी प्रकाश को बीच में ही भिड़कते हुए रोक दिया। गाड़ी छूटने की घंटी बजी। कुछ कहना चाहते हुए भी सुरेश बिना कुछ कहे चले जा रहा था कि बाधा पाकर उसने उलटकर देखा। उसकी चादर का एक छोर अचला की मुट्ठी में है। वह फुसफुसाकर गरज सी उठी।
मैंने तुम्हें साथ चलने को कहा था, यह बात तुमने सबके सामने क्यों कह दी? मुझे इस तरह अप्रतिभ क्यों बनाया? ठीक इसी बात के लिए तब से सुरेश के अंदर उथल पुथल मची थी और वह पश्चाताप से जल रहा था, इसलिए वह करुण स्वर में बोला, अनजाने मुझसे अपराध हो गया अचला। अचला जरा भी नरम ना पड़ी, वैसे ही गर्म होकर कहा, अनजाने सबके सामने मेरी हटी कराने के लिए जानकारी कहा तुमने? गाड़ी चल पड़ी। सुरेश को और कुछ कहने का मौका ना मिला। अचला ने उसकी चादर छोड़ दी और वह धड़कता दिल लिए तेजी से चला गया। वह जरूर किसी तरफ निगाह किए बिना चल पड़ा, लेकिन नजरों से उसका पीछा करते हुए एक और जने की धड़कन थम जाने को हुई। अचला ने देखा अपने डिब्बे में खिड़की से बाहर सर निकालकर महिम उन्हीं लोगों को देख रहा है। अचला अब अपनी जगह पर आ बैठी। उस लड़की ने पूछा, यही है आपके बाबू? अनमनी अचला केवल हूं करके सुनी आंखों बाहर खेत खलियान पेड़ पौधों को देखती रही। जिस कप को अधूरा छोड़कर वह सुरेश के पास गई थी उसे फिर पूरा करने की इच्छा न हुई। फिर गांव और गांव, शहर शहर पार होने लगा। उसके मन की कुड़न फिर जाती रही और चेहरा निर्मल निर्मल और प्रशांत हो गया। फिर से अपनी हमसफर से खुशी खुशी बात करने लगी। जिस शर्म ने घंटा भर पहले उसे मायूस कर दिया था वह याद भी न रहा। किसी बड़े स्टेशन पर सुरेश खानसामा के हाथों चाय और खाने की चीजें लेकर हाजिर हुआ। अचला ने सब कुछ रखवाकर शिकायत करते हुए कहा, इन झंझटों के लिए तुमसे किसने कहा? तुम्हारे मित्र रतन ने शायद। अचला खूब जानती थी कि इन बातों में सुरेश किसी के कहने की अपेक्षा नहीं रखता, फिर भी अनमांगे इस जतन के लिए इतनी सी चिकौटी काटे बिना ना रह सकी। सुरेश होठ दबाकर हंसते हुए चला जा रहा था। अचला ने आवाज़ दी। उसके होठ पर हंसी की वह आभास अभी था ही। उसे देखते ही अचला सिर्फ फिक करके हंस पड़ी और लाज से लाल हो उठी। उस लाल आभा को सुरेश ने दोनों आंखों मानो जी भरकर पी लिया। अचला ने दरअसल पति के बारे में जानने के लिए ही सुरेश को फिर से पुकारा था कि उन्हें कोई तकलीफ या असुविधा तो नहीं है या कोई ज़रूरत तो नहीं, एक बार आ सकेंगे क्या? एक एक कर ये बातें जानने की इच्छा थी, मगर अब एक भी बात पूछने की शक्ति ना रही। उसने बेतुकी गंभीरता से फिर इतना पूछा, हमें इलाहाबाद में गाड़ी बदलनी होगी, कितनी रात को गाड़ी वहाँ पहुँचेगी मालूम है आपको? पता करके यह कह जाएंगे मुझे? अच्छा, इतना कहकर सुरेश कुछ चकित सा हो चला गया। लौट कर अचला ने देखा वह लड़की अपनी जगह से दूर हटकर बैठी है। अपनी व्यक्ति को संभाल न पाकर अचला ने पूछा, आपके यहाँ लोग चाय डबल रोटी नहीं खाते? वह नम्रता के साथ हंसकर बोली, भला पूछती है, इस भला से कोई घर बचा है? सभी खाते हैं। तो फिर घृणा से आपकी दूर सरक गई? उसने शर्मा कर कहा, नहीं बहन, घृणा से नहीं, मर्द तो सभी खाते हैं, लेकिन मेरे ससुर यह सब पसंद नहीं करते और हम औरतों को ऐसे ही खाने छूने के मामले में मृणाल से उसकी जुदाई हुई थी। उस दिन भी वह जिस कारण से अपने को रोक नहीं सकी थी आज भी वैसी ही एक अंतर्ज्वाला से आत्मविस्मृत हो गई और रुखाई के साथ उससे बोली, मैं आपको तंग नहीं करना चाहती, आप मजे में अपनी जगह पर जाकर बैठ सकती हैं। और पलक मारने भर की देर में अचला ने चाय रोटी खिड़की के बाहर फेंक दी। वह लड़की बड़ी देर तक सन सी रह गई। उसके बाद मुंह फेर कर आंचल से आंसू पोंछने लगी। शायद उसने यही सोचा, इतनी देर के परिचित और बातचीत की जिसने कोई मर्यादा नहीं रखी, आंसू देखकर न जाने वह क्या कर बैठे। थोड़ी देर के लिए बारिश जरूर थम गई थी, मगर आसमान में बादल जमते ही चले जा रहे थे। तीसरे पहर के करीब फिर बारिश जम गई। वह लड़की इसी पानी में उतर जाएगी तैयार होने लगी। अचला से और न रहा गया, वह उसके पास जा बैठी। उसकी हथेली अपनी मुट्ठी में लेकर स्निग्ध स्वर में कहा, अपने व्यवहार पर मैं बेहद शर्मिंदा हूँ, आप मुझे माफ़ करें। वह हंसी, लेकिन तुरंत उत्तर न दे सकी। अचला ने फिर कहा, मेरा मन ठीक नहीं रहने पर मैं क्या कर बैठती हूँ, कोई ठिकाना ही नहीं। पति बीमार है, उन्हें लेकर जलवायु परिवर्तन के लिए बाहर जा रही हूँ। अच्छे हो गए तो ठीक ही है, नहीं तो इस प्रदेश में क्या बीतेगी भगवान ही जानते हैं। कहते कहते उसका गला भर आया। उस लड़की ने आश्चर्य से कहा, मगर आपके पति को देखकर तो नहीं लगता कि बीमार है। अच्छा, मेरे पति इसी गाड़ी में, आपने उन्हें नहीं देखा, ये मेरे पति के मित्र हैं। वह लड़की और भी हैरान होकर चुप रही। उस समय जब उसने पूछा था यही कि आपके बाबू हैं, तो अनमनी अचला ने हूँ कर दिया था। यह अचला को याद ही ना था, लेकिन वह ना भूली थी, सो उसके चकित होने को अचला ने अनुभव से ग्रहण किया। सुरेश से उसकी बातचीत का ढंग उसे कैसा बुरा लगा, मन ही मन इसकी कल्पना से वह लाश से मर गई और निहायत बेमानी और भद्दा सा जवाब दे बैठी, हम लोग हिंदू नहीं ब्राह्मण हैं। उसने फिर, फिर भी कोई जवाब नहीं दिया तो अचला ने उसका हाथ छोड़ दिया। आप चूंकि हमारा व्यवहार ठीक ठीक समझ नहीं सकती, इसलिए हमें अजीबो गरीब ना समझे। अब की वह लड़की हंसी, हम तो ऐसा नहीं सोचती, आप ही लोग बल्कि जिस कारण से भी हमसे दूर रहना चाहते हैं। यह मैंने कैसे जाना? हमारे दो एक अपने लोग आपके समाज के हैं, उन्हीं से मैंने जाना। कहकर वह हंसने लगी। अचला ने पूछा, यह कारण क्या है? वह बोली, यह आप जरूर जानती होंगी, नहीं जानती तो समाज के किसी से पूछ कर देखिए। इसके बाद हंसकर इस प्रसंग को दबाते हुए बोली, अच्छा अपने पति को लेकर इतनी दूर ना जाकर हमारे ही यहाँ क्यों नहीं चलती? कहाँ आ रहा? हुई माँ, वहाँ भी आदमी रहता है। मेरे पति ठेकेदारी करते हैं, इसलिए मुझे कभी कभी वहाँ जाकर रहना पड़ता है। मैं डिहरी की बात कर रही हूँ। सोन नदी के किनारे अपना छोटा सा घर है, वहाँ दो दिन रहने से आपके पति चंगे हो जाएंगे। अचला के दोनों हाथ अपनी गोदी में लेकर वह उसकी ओर ताकने लगी। इस अपरिचित स्त्री की उत्सुकता और हार्दिक आग्रह देखकर अचला मुग्ध हो गई। बोली, लेकिन इसके लिए आपको पति की अनुमति नहीं होनी चाहिए, उनके कहे बिना कैसे जा सकते हैं? उसने सिर हिलाकर कहा, ऐसा भी क्या, हम सेवा करने के लिए दासी हैं, इससे क्या सब बात में दासी? क्या सोचे भी मत ऐसा, हुक्म देने में तो हम भी मालिक हैं। वह जगह आपको पसंद ना आए तो आप सीधे ढेरी चले आए, बिल्कुल ना सोचें। मैं कह रही हूँ अनुमति मैं ले लूँगी, आपको क्या गर्ज पड़ी है। यह कहकर उस सुहागिन लड़की ने अपनी खुशी की अधिकता में मानो अचला को आचन ही कर दिया।
गाड़ी की धीमी चाल से समझ आया कि आरा स्टेशन करीब आ रहा है। उसने फिर अचला के दोनों हाथ अपनी गोद में लेकर कहा, मेरा स्टेशन आ रहा है, मैं अब उतरूंगी, लेकिन आप सोच सोच कर मन ना खराब करें। कहे जाती हूँ, कोई डर नहीं, आपके पति अच्छे हो जाएंगे, परंतु वचन दीजिए वापसी में एक बार मेरे घर अपने पैरों की धूली देंगी। अचला ने आंसू रोकते हुए कहा, वह सुअवसर मिला तो आपसे जरूर मिलूंगी। सुअवसर क्यों नहीं, जरूर मिलेगा। आपको मैंने पहचान लिया, मैं कहे जाती हूँ। आपको ऐसी भक्ति और प्यार की ईश्वर कभी उपेक्षा नहीं कर सकता, ऐसा हो ही नहीं सकता। अचला जवाब न दे सकी। मुंह फेर कर उसने उमड़े आंसुओं को रोका। बारिश में गाड़ी प्लेटफार्म पर लगी। उसका देवर वहीं खड़ा था। उसने आकर दरवाज़ा खोल दिया। उसके कान के पास मुंह ले जाकर अचला ने चुपचाप कहा, अपने पति का नाम तो नहीं लेंगी? आप जानती हूँ, मगर आप अपना नाम तो बताइए। अगर कभी आऊँ तो आपको ढूंढूंगी कैसे? उसने जरा हंसकर कहा, मेरा नाम राक्षसी है। डिहरी में जिस बंगाली लड़की से भी पूछेंगी मेरा ठिकाना बता देगी, मगर दोनों जने एक बार आइए, मेरे सिर की कसम मैं राह देखती रहूंगी। सोन के किनारे पर ही मेरा घर है। इसके बाद उसने दोनों हाथ जोड़कर अचला को नमस्कार किया और भीगती हुई चली गई। भाप की गाड़ी धीरे धीरे चल पड़ी। अभी अभी शाम हुई थी, किंतु वर्षा के साथ हवा के झोंकों ने दुर्योग की इस रात को और भी भयंकर कर दिया था। खिड़की के शीशे के बाहर देखते देखते उसकी आंखें खुल गई। उसे यह लगने लगा कि इस सूची भेद अंधेरे ने उसके आदि अंत को ग्रास कर लिया है। प्रकाश और आनंद का मुखड़ा अब कभी नहीं देख सकेगी। जीवन में अब इससे छुटकारा बंद नहीं। साथीहीन सूने कमरे में एक कोने में जाकर चादर लपेटकर आंखें बंद किए वह लेट गई। अब उसकी दोनों आंखों से आंसू की धारा बहने लगी। यह आंसू आखिर क्यों थे? उसका दुख आखिर क्या है, यह भी नहीं सोच सकी, परंतु रुलाई भी किसी तरह रोक नहीं सकी। अबाध लहरों सी वह उसके कलेजे को चूर चूर करती हुई गरजती लगी। पिता की याद आई, बचपन की सहेलियों की याद आई, फूफी की भी याद आई और मृणाल की भी याद आई, और अभी जो लड़की राक्षसी के नाम से अपना परिचय दे गई उसकी भी याद आई। यहाँ तक कि नौकर जदू भी मानो उसकी नज़र में आने जाने लगा। उनके मन में ऐसी ही पीड़ा होने लगी मानो वह जिंदगी भर के लिए सबसे विदाई लेकर निरुद्देश्य यात्रा पे निकल पड़े। लगातार यूं रोते रोते अगले स्टेशन तक में उसका वेदना विकल हृदय कुछ शांत हो गया। वह उठकर आकुल सी देखने लगी, शायद शायद कोई स्त्री मुसाफिर इस आफत की रात में उसके डिब्बे में आ जाए। भीगते भीगते कोई कोई उतरे, कोई कोई सवार भी हुए, पर उसके डिब्बे के पास कोई नहीं फटका। गाड़ी छूट जाने के बाद एक गहरी श्वास भरकर वह अपनी जगह पर लौट आई। उसकी और सिर से पांव तक चादर लपेट कर पड़ी रही। अब की किसी अचिंतनीय कारण से थी। जिस दिन जलवायु परिवर्तन का प्रस्ताव हुआ था उस दिन भी उसने ऐसा ही स्वप्न देखा था। आज भी वह उसी प्रकार अपने बीमार पति को याद करके स्वास्थ्य और दीर्घायु की कामना करके एक अजानी जगह में आनंद और सुख शांति का जाल बुनते बुनते विभोर हो गई।
वह कब तक और कितनी देर तक सोई पता नहीं। एकाएक अपना नाम सुनकर चौंक कर उठ बैठी। देखा, दरवाजे के पास सुरेश खड़ा है और खुले दरवाजे से हवा के झोंके के साथ हवा पानी न आकर अंदर प्लावन सा कर रखा है। सुरेश ने चिल्लाकर कहा, जल्दी उतरो, जल्दी उतरो, गाड़ी प्लेटफार्म पर खड़ी है, तुम्हारा बैग कहाँ है? अचला की आंखें तब भी नींद से बोझिल थी, लेकिन उसे याद आया जबलपुर के लिए इलाहाबाद में गाड़ी बदलनी है। अपना बैग उसे दिखाती हुई वह हड़बड़ाकर उतर पड़ी। बोली, इस पानी में उन्हें कैसे उतारिएगा? यहाँ पालकी वालकी कुछ नहीं मिलती, ऐसे तो बीमारी बढ़ जाएगी सुरेश बाबू। सुरेश ने क्या जवाब दिया बारिश में समझ में नहीं आया। एक हाथ में बैग और दूसरे में अचला का हाथ कसकर पकड़े वह उधर प्लेटफार्म की ओर लपका। वहां गाड़ी खुलने खुलने को थी। पहले दर्जे के एक सूने डिब्बे में अचला को ढकेलते हुए बोला, तुम स्थिर होकर बैठो, मैं उसे ले आऊँ। तो मेरी यह मोटी चादर लेते जाइए और उन्हें अच्छी तरह उड़ाकर लाइए। अचला ने अपनी चादर सुरेश के बदन पर फेंक दी। वह तेजी से चला गया। जहां तक नजर जा सकी अचला सामने देखती रही। दूर दूर के खंभों पर स्टेशन की रोशनी जल रही थी, पर इस घोर बारिश में रोशनी इतनी अस्पष्ट और आ थी कि कुछ नजर ही नहीं आ रहा था। मुसाफिर पानी में दौड़ रहे थे, सिर पर बोझा लिए कुली आ जा रहे थे। रेल कर्मचारी परेशान से सब बस धुंधली छाया सी ही दिख रही थी। धीरे धीरे वह भी विरल हो गया। स्टेशन की घंटी जोरों से बज उठी और जिस गाड़ी से अचला अभी अभी उतर कर आई थी, खौफनाक अजरक अजगर की तरह झकझक की आवाज़ से आकाश पताल कपाती हुई प्लेटफार्म से निकल गई। सिर्फ अंधेरे के सिवा सामने कोई व्यवधान ही न रहा। फिर घंटी बजी। अचला ने समझा कि यह घंटी इस गाड़ी के छूटने की है, लेकिन वे लोग चढ़ गए कि नहीं, कहाँ चढ़ गए, सामान सब लदा या नहीं, कुछ भी न जान पाकर अचला चिंतित हो गई। कंबल ओढ़े, हाथ में नीली लालटेन लिए एक प्यादा तेजी से सामने से गुजरते हुए देखकर अचला ने पुकार कर कहा, सारे मुसाफिर चढ़ गए कि नहीं? पहले दर्जे का डिब्बा देकर वह ठिठक गया। बोला, जी मैम साहब। अचला कुछ निश्चिंत हुई। समय पूछा, उसने बताया नौ बज के। नौ बज के? वह सुनकर अचला चौंक उठी, लेकिन इलाहाबाद पहुंचने में तो बहुत रात लगभग बीत जाती है। अकुलाकर पूछा, इलाहाबाद? लेकिन वह आदमी खड़ा नहीं रह पा रहा था। ऊपर शेड नहीं था। फिर गाड़ी की छत से छींटे उड़कर उसके नाक मुंह में सुई चुभो रहे थे। हाथ की रोशनी को तेजी से हिलाते हुए मुगल सराय मुगल सराय कहता हुआ वह चला गया। सीटी बजाकर गाड़ी गई। इतने में उसके सामने से दौड़ते हुए सुरेश कहता हुआ गया, डरो मत, मैं बगल के कमरे में हूँ। सुरेश बगल के डिब्बे में चढ़ गया, ठीक है, मगर वे वे कहाँ हैं? तब से वे बाहर ही तो आंखें बिछाए हैं। जितना धुंधला चाहे उसकी शक्ल क्या बिल्कुल नजर ही नहीं आती। फिर इलाहाबाद के बजाय जाने किस नए स्टेशन में गाड़ी क्यों बदली। पानी के छींटे से उसके बाल, उसके तन के कपड़े भीगने लगे। फिर खिड़की से मुंह बाहर किए, कभी सामने कभी पीछे। अंधेरे में वह क्या देख रही थी वही जाने, लेकिन उसका मन किसी भी प्रकार से यह मानने को राजी ना हुआ कि इस गाड़ी में उसके पति नहीं है। वह सुरेश के साथ निरी अकेली किसी दिशाहीन उद्देश्यहीन यात्रा में जा रही है, ऐसा नहीं हो सकता। कहीं ना कहीं वे इस गाड़ी में जरूर हैं।
सुरेश, आदमी चाहे जैसा भी हो, जो भी करे, मगर एक बेकसूर स्त्री को उसके समाज, धर्म, नारी के गौरव से हटाकर अनिवार्य मृत्यु में ढकेल देगा, ऐसा पागल नहीं। खास करके इससे उसे लाभ क्या है? अचला के जिस शरीर के प्रति उसे उतना मोह है, उसे एक वैश्य के शरीर में बदलने को वह जीवित नहीं रह सकती। यह सीधी सी बात अगर उसने नहीं समझी तो प्रेम शब्द को जबान पर लाया ही क्यों था? नहीं नहीं, ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। वे कहीं इंजन के आसपास ही सवार हो गए वह देख नहीं पाई शायद। अचानक एक प्रबल झोंका आ लगते ही सिमट कर वह कोने में चली गई और अपने को देखा, सारे बदन का कपड़ा कहीं भी जरा सा सूखा नहीं रह गया। बारिश में से वह इस कदर भीग गई थी कि आंचल से लेकर कुर्सी की आस्तीन तक के टपाटप पानी चूरा था। बिना जाने वह जो झेलती रही, जानकर उससे अब ना झेला गया। कपड़े बदलने की गरज से उसने अपने बैग को अपनी ओर खींचकर खोलना चाहा कि इतने में गाड़ी की चाल धीमी पड़ गई। जरा ही देर में गाड़ी स्टेशन पर जाकर रुकी। पानी जोरों से पड़ रहा था। यह जानने की कोई तरकीब ना थी कि कौन सा स्टेशन है। फिर भी बैग खुला ही पड़ा रहा। अंदर के अदम अदम्य आवेग से नीचे उतरकर अंधेरे में अंदाज से झपटकर वह सुरेश वाले डिब्बे की खिड़की के सामने जा खड़ी हुई। जोर से आवाज़ दी, सुरेश बाबू! उस डब्बे में दो एक बंगाली और एक अंग्रेज सज्जन थे। सुरेश एक कोने में सिमटकर आंखें बंद किए बैठा था। अचला की आशंका थी कि कहीं उसके गले से शायद आवाज़ ना निकले, इसलिए कोशिश से निकाली गई चीख ने मानो घायल जानवर की ऊंची चित्कार की तरह न केवल सुरेश को बल्कि वहां मौजूद सबको चौंका दिया। हक्के बक्के सुरेश ने आंख खोलकर देखा। दरवाजे पर खड़ी अचला के चेहरे पर पानी की धारा और आलोक किरण ने एक साथ ही पकड़ पड़कर रूप के एक ऐसे इंद्रजाल की रचना की थी कि सबकी मुग्ध दृष्टि विस्मय से एक बार की अवाक थी। सुरेश दौड़कर समीप पहुंचा। उसने पूछा, उन्हें नहीं देख रही है? कहाँ है वे? कौन से डिब्बे में चढ़ाया उन्हें? चलो मैं तुम्हें ले चलूँ वहाँ, कहकर सुरेश बारिश में ही उतर पड़ा। अचला का हाथ पकड़कर उसी तरफ खींचता ले चला जिधर से वह आई थी। दोनों बंगाली एक दूसरे को देखकर जरा मुस्कुराए। अंग्रेज बेचारा कुछ समझ ना सका, लेकिन एक स्त्री की करुण पुकार उसके मन को छू गई। जमीन पर गिरे कंबल को अपने पांव पर खींचकर उसने एक लंबी सांस ली और चुपचाप अंधेरे में बाहर देखता रहा। अचला के डिब्बे के पास जाकर सुरेश ठिठक गया। अंदर देखकर घबराते हुए पूछा, तुम्हारा बैग खुला कैसे है? उसने अचला के जवाब का इंतजार नहीं किया। जोर से खींचकर अचला को अंदर ले जाकर दरवाजा बंद कर दिया। उंगली से दिखाते हुए बोला, इसे खोला किसने? अचला ने कहा, मैंने। मगर छोड़ो, वे कहाँ हैं? मुझे दिखा दो या सिर्फ बता दो किधर है, मैं खुद ढूंढ लूंगी। कहते कहते उसने दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाया। सुरेश ने झट उसका हाथ थाम लिया। कहा, इतना घबरा क्यों रही हो? देखती नहीं गाड़ी खुल गई है। बाहर अंधेरे की ओर देखकर ही अचला समझ गई।
कि बात ठीक ही है। गाड़ी चलने लगी थी। उसकी दोनों आंखों में निराशा मानो साकार दिखाई दी। उसने मुड़कर सिर्फ पल भर के लिए सुरेश के पीले और श्रीहीन चेहरे को देखा और कटे पेड़ की भांति गिरकर दोनों हाथों में सुरेश के पैर को जकड़ती हुई रो पड़ी। कहाँ है वह? उन्हें क्या आपने सोते से गाड़ी में ढकेल दिया? गाड़ी से बीमार आदमी का खून करके तुम्हें इतने बड़े भीषण अभियोग का तब भी लेकिन अंत ना हो सका। एकाएक उसका हृदय विदारक रोना जैसे शतधारा में फैलकर सुरेश को एक बारगी पत्थर बनाता हुआ चारों तरफ फैला और वैसे ही खौफनाक रात के अंदर जाकर विलीन हो गया और वहीं उसी गद्दी वाले बेंच पर टिककर सुरेश असहनीय आश्चर्य से सन सा बैठा रहा। उसके पैरों के नीचे क्या हो रहा है इसे बड़ी देर तक मानो वह कुछ समझ ही ना पाया। बड़ी देर के बाद अपना पांव खींचकर वह बोला, मैं मैं ऐसा काम कर सकता हूँ? तुमको यकीन आता है? अचला उसी तरह रोते रोते बोली, तुम सब कुछ कर सकते हो। हमारे घर में आग लगाकर तुमने उन्हें जलाकर मार डालना चाहा था। मैं तुम्हारे पैरों पड़ती हूँ, बताओ बताओ कहाँ पर क्या किया तुमने? कहकर वह फिर उसका पैर पकड़कर उसी पर सिर कूटने लगी, लेकिन जिसके पैर थे वह एक बारगी अचेतन सा टुकड़ टुकड़ ताकता रहा। बाहर पगली रात वैसी ही दमकती रही। बिजली बार बार अंधेरे को वैसे ही चीर कर खंड खंड करने लगी। बरसाती हवा के झोंके उसी तरह सारी दुनिया को तोड़ते मरोड़ते रहे, मगर इस इन अभिशप्त नर नारियों के अंधेरे हृदय में जो प्रलय उमड़ घुमड़ रहा था उसके मुकाबले यह तुच्छ सब कुछ तुच्छ और अकिंचित होकर बाहर निकल पड़ा। एकाएक अचला तीर की गति से जमीन पर उठ खड़ी हुई। तब सुरेश का सपना टूट गया। उसने अनुभव किया अगला स्टेशन करीब आ गया, इसलिए गाड़ी की चाल धीमी हो गई। उसे समझते देर न लगी कि अचला इस तरह खड़ी क्यों हुई। बड़ी कोशिश करके उसने अपने को संभाल कर दाएं हाथ से उसे रोकते हुए सुरेश ने कहा, बैठो बैठो, महिम इस गाड़ी में नहीं है। नहीं है तो कहाँ है? कहते कहते वह धप से सामने के बेंच पर बैठ गई। सुरेश ने गौर किया, उसके चेहरे पर से लहू की आखिरी बूंद तक गायब हो गई। शायद अब तक वे इतने रोने धोने, इतना सिर पीटने के बावजूद उसके हृदय से सारी विरोधी दलीलों के बाद भी एक अव्यक्त अंतर्निहित आशा छिपी थी। हो सकता है सारी आशंकाएं निर्मूल हो, हो सकता है भयंकर दुस्वप्न की दुस्सह वेदना नींद टूटते ही खुल जाए, एक लंबी सांस लेकर सब खत्म हो जाए, पलक झपकते ही सारा चराचर खिल जाए। पलक मारते ही जिंदगी बदनसीबी की आखिरी हद को पार कर गई। दोनों स्थिर बैठे रहे। गाड़ी एक जाने स्टेशन पर आकर लगी और थोड़ी देर बाद खुल गई। सुरेश ने एक बार क्या कहना चाहा, फिर चुप ही रहा। फिर उठ खड़ा हुआ। खिड़की का शीशा उठाकर एक दो बार उसने चहलकदमी की और फिर अचला के सामने जाकर खड़ा हुआ। बोला, महिम सकुशल है, अब वह इलाहाबाद पहुंचा होगा। जरा रुककर फिर बोला, वहां से वह जबलपुर भी जा सकता है, कलकत्ता भी वापस हो सकता है, लेकिन हम कहाँ जा रहे हैं? अचला ने सिर उठाकर कहा। उस अश्रु कलंकित मुंह पर दुख और निराशा की चरम प्रतिमूर्ति एक बार सुरेश को दिखाई दे गई। उससे कितनी बड़ी भूल हो गई, यह बात उसके लिए अगोचर न थी।
इसके लिए आज वह अपनी हत्या भी कर सकता था, लेकिन जिसकी छलना ने उसकी सत्य दृष्टि को इस तरह से ठककर इस भूल में ही बार बार उंगली का इशारा किया, उस छलमई के लिए भी उसका हृदय विषाक्त हो उठा। इसलिए अचला के प्रश्न का उसने बड़ी रुखाई से जवाब दिया, हम शायद संदेह नरक में ही जा रहे हैं। जिस अधापतन के रास्ते पर राह दिखाते हुए इतनी दूर खींच लाई हो, उसके बीच में ही चाहने से जगह तो मिल नहीं सकती, अब तो अंत तक चलना ही पड़ेगा। जवाब सुनकर अचला एड़ी से चोटी तक एक बार कांप उठी। उसके बाद सिर झुकाकर वह चुपी रही। जो झूठा का पुरुष पराई स्त्री को गलत रास्ते ले जाकर भी बेझिझक ऐसी बात जबान पर ला सकता है, उससे कोई क्या कहे। सुरेश फिर चहलकदमी करने लगा। उस पाषाण प्रतिमा के सामने बोलने की शक्ति उसे नहीं थी। कहने लगा, तुम तो कुछ ऐसा जता रही हो जैसे सर्वनाश अकेले तुम्हारा ही हुआ है, लेकिन सर्वनाश का जो मतलब है मतलब है वह मेरे हक में किस हद से गुजरा है पता है? मैं तुम लोगों की तरह ब्रह्म ज्ञानी नहीं हूँ। मैं पाप पुण्य का स्वांग भी नहीं करता, वास्तविक सर्वनाश की ही सोचता हूँ। तुम्हारे पास रूप हैं, आंसू हैं, एक औरत के जो हथियार होते हैं वे सब तुम्हारे तर्कस में हैं। तुम्हें किसी भी रास्ते में रुकावट नहीं आएगी। लेकिन मेरा अंजाम, मेरा अंजाम सोच सकती हो? मैं तो मर्ज मर्द हूँ, लिहाजा जेल से बचने के लिए मुझे अपने हाथों यहाँ गोली खानी पड़ेगी। कहकर सुरेश ने खड़े होकर छाती के बीच में हाथ रखकर दिखाया। जाने क्या कहने को मुंह उठाकर भी अचला ने चुपचाप मुंह फेर लिया, लेकिन उसकी आंखों में घृणा छलकी पड़ती थी। यह देख सुरेश आग बबूला हुआ बोल उठा, मोर का पंख लगाकर कौवा कभी मोर नहीं होता अचला। इस निगाह को मैं पहचानता हूँ, मगर वह तुम्हें नहीं जचती। जिसे जच सकती है वह मृणाल है, तुम नहीं। तुम हिंदू घर की कुलवधु नहीं हो, इतने से तुम्हारी जात नहीं जाएगी। जहाँ जी चाहे वहीं उतर कर चली जाओ, मैं चिट्ठी लिखे देता हूँ। महिम को दिखाना, वह तुम्हें अपना लेगा। रुपए दे रहा हूँ, अपने बाप को दे देना, उसका मुंह बंद हो जाएगा। तुम्हें किसी बात की चिंता है अचला? यह कौन सा बड़ा अपराध है? वह पुनः चहलकदमी करने लगा। एक बार भी पलटकर नहीं देखा कि उसके तीर कितने चोट पहुंचा रहे हैं। खाने के लोग में जंगली जानवर जैसे फंदे में घिरकर गुस्से में जो जी आता है उसी को करता रहता है, ठीक वैसे ही सुरेश अचला को चित्ती चित्ती उड़ा देने लगा। बीच ही में सहसा थमकर बोला, आखिर यह ऐसा कौन सा अपराध है? तुमने तो पति के घर में ही उन उनके मुंह पर कहा था कि तुम किसी और को प्यार करती हो, याद है? जिस आदमी ने घर फूंक कर तुम्हारे पति को जला डालना चाहता, ऐसा तुम्हारा विश्वास है, उसी के साथ चल देना चाहता। चलो भी आई भी थी, याद आता है कि नहीं? उसी के घर, उसी के आश्रय में रहकर छिपकर रोते हुए उससे साथ आने के आग्रह किया था, ख्याल आता है कि नहीं? यह क्या उससे भी बड़ा गुनाह है? रोज रोज की और भी ना जाने कितनी हरकतें, इसलिए मुझे यह हिम्मत पड़ी। असल में तुम एक गणिका हो, गणिका, इसलिए तुम्हें भगा लाया। सोचा था कि पहले तुम चौंक उठोगी मात्र, इससे ज़्यादा तुमसे कोई उम्मीद नहीं थी। मैं तुमसे बार बार कहता हूँ, तुम सती सावित्री नहीं हो। वह तेज, वह गुरूर तुम्हें शोभा नहीं देता, नहीं फबता, नहीं फबता। यह निहायत अनधिकार चर्चा है तुम्हारे लिए। कहकर सुरेश रूंधी सांस की वजह से ज्यों ही थमा, अचला सिर उठाकर टूटे स्वर में चीख उठी, रुके नहीं आप, रुके नहीं सुरेश बाबू, और कहिए, दोनों पैरों से मुझे रौंद कर संसार में जितनी भी कड़वी बात है, घिनौना व्यंग है, जितना भी अपमान है, सब कीजिए। वह जमीन पर औंधी पड़ गई और रुंधी रुलाई की फटी आवाज में बोली, यही चाहती हूँ मैं, इसी की मुझे जरूरत है। हमारा यही वास्तविक संबंध है। संसार से, ईश्वर से, आपसे केवल यही मेरा प्राप्य है। सुरेश गाड़ी की दीवार से टिककर काट सा खड़ा ही रहा। अचला के खुले बिखरे बाल जमीन पर लौटने लगे। उसके भीगे कपड़े धूल में सनकर लथपथ हो गए, लेकिन सुरेश उधर कदम नहीं बढ़ा सका। नया शिकारी पहले निशाने में गिरी हुई चिड़िया की मृत्यु यंत्रणा को अवाक होकर देखता है, वैसे ही दो मुग्ध अपलक आंखों की निगाह से वह मानो किसी मरणासन स्त्री की अंतिम घड़ी की गवाही के लिए खड़ा हो। गाड़ी की गति धीमी हुई और धीमी होते होते स्टेशन पर आकर रुकी। सुरेश ने सीधे खड़े होकर सहज शांत स्वर में कहा, तुम्हें इस हालत में देखकर लोग चकित रह जाएंगे। तुम उठकर बैठो, मैं अपने डिब्बे में जाता हूँ। सुबह होने पर तुम जहाँ उतरना चाहोगी, जहाँ जाना चाहूँगी, तुम्हें भेज दूंगा। इस बीच में कुछ खौफनाक कुछ कर बैठने की कोशिश मत करना, उसका कोई नतीजा ना होगा। सुरेश दरवाज़ा खोलकर नीचे उतर गया। सावधानी से दरवाजे को बंद करके जाने क्या सोचकर जरा देर चुपचाप खड़ा रहा। उसके बाद मुंह बढ़ाकर बोला, मेरी बात नहीं समझोगी ना, लेकिन इतना सुन लो, तुम इस मसले का हल मेरे जिम्मे रहा, तुम्हारी कोई बुराई ना होने दे होने दूंगा। यह कर्ज मैं पाई पाई करके चुका कर रहूंगा, कहकर वह अपने डिब्बे की ओर चला गया। गाड़ी धीरे धीरे लगातार आवाज़ के बंद होने के साथ साथ हर बारी सुरेश का स्वप्न टूट जाता, लेकिन पलकों का भार ठेलकर देखने की शक्ति मानो उसमें नहीं रह गई थी। भीगे कपड़ों में बेहद सर्दी लग रही थी। वास्तव में वह बीमार पड़ सकता था और मौजूदा हालात में यह कितनी खतरनाक बात होती, अंदर ही अंदर उसे महसूस भी कर रही थी। लेकिन बैग खोलकर कपड़े बदलने की कोशिश एक असंभव इच्छा सी होकर उसके मन में बेबस पड़ी थी। ठीक ऐसे ही समय में एक सुपरिचित कंठ का स्वर उसके कानों पड़ा। कुली। अधजगी सी आंखें खोलकर उसने देखा, गाड़ी किसी स्टेशन पर खड़ी है और कौन जाने कब अंधेरा मिटाकर बारिश थमकर धूसर मेघों से छनकर एक तरह की मटमैली रोशनी में चारों तरफ झलक उठी है। उसने देखा बहुत से लोग उतर रहे हैं, बहुत देरे चढ़ रहे हैं। उन्हीं में खड़ी खोश शोकमग्न एक नारी मूर्ति किसी इंतजार में खड़ी है। यह अचला थी। चमड़े का एक बहुत बड़ा बैग माथे पर लिए एक कुली से उतरते ही उसने कुछ पूछा था और धीरे धीरे गेट की तरफ बढ़ी। अब तक सुरेश बेबस सा सिर्फ देख ही रहा था। शायद उसका यह आंखों का देखना अंदर दाखिल होने की राह नहीं पा रहा था। पर ज्यों ही गाड़ी खुलने की सीटी प्लेटफार्म की किसी छोर से गूंज उठी, त्यों ही वह बिजली छू गई। उसके भीतर बाहर की जड़ता जाती रही। उसने तुरंत अपना बैग खींच लिया और उतर पड़ा।
टिकट की बात अचला को याद ही नहीं थी। गेट पर टिकट बाबू के सामने जाते ही अचला ठिठक गई। इतने में पीछे से सुरेश ने स्निग्ध स्वर में कहा, रुको मत, पढ़ो, मैं टिकट दे रहा हूँ। अचला को उसके आने की खबर ना थी। पल भर के लिए भय और झिझक से उसके पांव नहीं उठे, मगर यह हिचक औरों को देख सकने के पहले ही वह धीरे धीरे बाहर हो गई। बाहर जाकर दोनों में निम्नलिखित बातें हुई। सुरेश ने कहा, मैंने सोचा था कि तुम सीधे कलकत्ते ही लौट जाना चाहोगी, लेकिन एकाएक डिहेरी में क्यों उतर पड़ी? यहाँ जाना पहचाना कोई है क्या? अचला ने दूसरी तरफ नजर किए थी। उसकी नज़र के बोली, कलकत्ते में किसके पास अब जाऊंगी? लेकिन यहाँ अचला चुप रही। सुरेश खुद भी कुछ देर तक चुप रहकर बोला, शायद मैं किसी बात का मेरी किसी बात का अब तुम विश्वास न कर सकोगी। उसके लिए मुझे कोई शिकायत नहीं। अंतिम समय में मैं कुछ भीख चाहता हूँ। अचला वैसे ही चुप खड़ी रही। सुरेश ने कहा, मेरी बात किसी को समझाने की भी नहीं और मैं समझाना भी नहीं चाहता। मेरी चीज़ मेरे ही साथ जाए, जहाँ जाने से यहाँ की आग जला नहीं सकेगी। मैं आज उसी देश की राह ले रहा हूँ, पर मेरा आखिरी सहारा मुझे दो। मैं हाथ जोड़कर तुमसे विनती करता हूँ। फिर भी अचला के मुंह से एक शब्द न निकला। सुरेश कहने लगा, मैंने तुम्हें बहुत कड़वी बातें कही हैं, बहुत दुख दिया है, लेकिन बाद में अच्छे रहने के घमंड में ऊपर बैठकर तुम्हारे माथे की कलंक की कालीमा पोतूं, यह मैं मरकर भी बर्दाश्त नहीं कर सकूंगा। मेरे लिए तुम्हें तकलीफ ना उठानी पड़ेगी। विदा होने के पहले मुझे इस सुयोग की भीख देती जाओ अचला। उसकी आवाज़ में क्या था अंतर्यामी ही जाने। गर्म आंसू में अचानक अचला की दोनों आंखें भीग गई। फिर भी जी जान से अपने कंठ को संभालकर उसने धीरे से पूछा, मुझे क्या करना होगा कहिए? सुरेश ने जेब से टाइम टेबल निकालकर गाड़ी का समय देखकर कहा, तुम्हें कुछ नहीं करना होगा। सांझ के पहले अब किसी भी तरफ जाने की गुंजाइश नहीं, इसलिए इतनी देर तक मुझ पर अविश्वास ना करो, बस इतना ही चाहता हूँ। मुझसे अब तुम्हारा कोई अमंगल ना होगा। तुम्हारा ही नाम लेकर मैं कसम खाता हूँ। लोगों की कौतूहल भरी दृष्टि से बचने के लिए स्टेशन के छोटे से वेटिंग रूम में जाकर रुकने की इच्छा दोनों में से किसी को ना हुई। पूछताछ करने पर पता चला, बड़ी सड़क पर सम्राट शेरशाह के नाम पर स्थापित सराय की बुनियाद आज भी बिल्कुल विलुप्त नहीं हुई। शहर के छोर की किस उसी सराय में जाने के लिए उन्होंने किराए की एक बैलगाड़ी तय की। रास्ते में किसी ने किसी से बात नहीं की, किसी ने किसी का मुंह नहीं देखा। सिर्फ उस समय जब बैलगाड़ी सराय में जाकर रुकी तो एक झलक सुरेश की शक्ल देखकर अचला न केवल हैरान हुई बल्कि बेचैन हुई। उसकी दोनों आंखें बेहिसाब लाल थी और मानो किसी ने स्याही पोत दी है चेहरे पर। संसार के बड़े से बड़े अंधड़ तूफान में उसे देखा था, किंतु उसकी शक्ल पर यह नहीं देखा था कभी भी। उसे ऐसा याद नहीं आया।
गाड़ी वान का किराया चुकाकर सुरेश ने मनी बैग को वहीं रख दिया। कहा, तब तक यह तुम्हारे ही पास रहा, जरूरत हो तो लेने में संकोच मत करना। अचला के जी में आया, पूछे इसका क्या मतलब, मगर ना पूछ सके। सुरेश ने कहा, यह सामने वाला ही कमरा शायद कुछ अच्छा है, तुम जरा सुस्ताओ, बगल के कमरे में इन कपड़ों को जरा बदल डालो, पता नहीं इन्हीं सब के चलते ऐसा भद्दा लग रहा है। कहकर अचला की सुविधा असुविधा का कोई ख्याल ना रखते हुए वह अपना बैग उठाकर नशेबाज जैसा डगमगाता हुआ बरामदे को पार करके कोने वाले कमरे में चला गया। उसके चले जाने के बाद अचला अकेली रास्ते पर खड़ी न रह सकी, सो अपने वजनी बक्से को किसी तरह खींचकर कमरे में ले गई और उसी पर स्तब्ध भाव से बैठी राह से गुजरने वालों को देखने लगी।